हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिट फाट होंगे और अपने एग्जामिनेशंस के लिए, बोर्ड्स के लिए जबरदस्त तैयारी कर रहे होंगे। ये जो फिजिक्स की सीरीज है ये क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए है, CBSE बोर्ड्स के लिए, और वहां मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि आपकी अच्छी से अच्छी मदद की जा सके। अभी चैप्टर नंबर वन चल रहा है और आज हम लोग उसका फाइनल पार्ट करेंगे जो पार्ट नंबर फाइव है। इस पूरे चैप्टर को पांच पार्ट में डिवाइड किया था, जिसके चार पार्ट यानी चार वीडियोस ऑलरेडी रिलीज हो चुके हैं। डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक लगा दूंगा, आप क्लिक करके उनको देख सकते हैं। आज हम लोग Gauss theorem, flux, Gauss theorem वगैरह की हम लोग बात करेंगे। ध्यान रखिएगा, अगर आप सीक्वेंस में देखते हैं तो आपको काफी ज्यादा आसानी होगी चीजें समझने में, तो बेटर ये होगा कि सीक्वेंस में देखते चले। चलिए बात को स्टार्ट करते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए Electric Charges and Fields और फुल चैप्टर शेड्यूल जो था चार पार्ट ऑलरेडी कर चुके हैं। आज हम लोग पांचवें पार्ट में, जिसमें electric flux, Gauss's law, application of Gauss's law पूरी बात कंप्लीट करेंगे इसके अंदर, और इसके साथ ही ये चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। कुछ बच्चों को ये चाहिए होता है कि जो मैं यहाँ पढ़ा रहा हूं उसका पीडीएफ भी उनको मिल जाए तो पढ़ाई में काफी उनकी हेल्प हो जाती है, ऐसा वो कहते हैं। तो आप इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। आपको बस छोटी सी बात करनी है, Arvind Academy Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। यहां पर मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया करता हूं, अपलोड कर देता हूं और आपकी पढ़ाई में थोड़ी सी बढ़िया हेल्प हो जाती है। अच्छा, मेरा Arvind Academy का एक ऐप भी आता है, Arvind Academy app. कुछ बच्चे लाइव मुझसे पढ़ना चाहते हैं जिससे वो अपने डाउट्स पूछ सकें, कुछ दिक्कत हो तो समाधान उनका वहीं देन एंड देयर मिल सके। तो हम लोगों ने आपकी मदद करने के लिए कि इजी लैंग्वेज में, इंटरेस्टिंग वे में फिजिक्स और मैथ्स आप सीख सकें, उसके लिए द्रोना बैच लॉन्च किया है और बिग ऑफर के साथ है। तो ये द्रोना बैच है फिजिक्स का, ये द्रोना बैच है मैथमेटिक्स का। तो जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं मेरे साथ लाइव, अपने सारे डाउट क्लियर करना चाहते हैं, वो मेरे साथ शामिल हो जाएं। बहुत कुछ है इसमें जो आपको ट्रेमेंडस तरीके से हेल्प करता है और बोर्ड्स में बहुत बढ़िया 95% से भी ऊपर मार्क्स आप लाते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए भी जबरदस्त कॉन्सेप्ट क्लियरिटी मिलती है। तो द्रोना बैच के साथ आप जुड़िए और मेरे साथ पढ़िए। चलिए आज के टॉपिक पर आते हैं। तो इस टॉपिक में सबसे शुरुआती बात होती है Area Vector की। तो फिजिक्स में एरिया को Area Vector हम ट्रीट करते हैं, जिसे हम फ्लक्स भी समझेंगे आगे और उससे Gauss's Theorem भी समझेंगे। तो Area Vector क्या लिया जाता है, देखिए जब भी हम Area Vector लेंगे, मैं रेड कलर लेता हूं, कोई भी सरफेस आप जैसे प्लेन सरफेस ले रहे हैं तो हमेशा Area Vector और उस, उसका direction perpendicular to the surface रहेगा। तो ये अगर प्लेन है, प्लेन में क्या होता है समझिए, और प्लेन सरफेस नहीं है तो क्या होता है तो समझिए। अगर ये प्लेन सरफेस है, मेरा हाथ समझ लें, तो यहां पर जो Area Vector होगा, मैं आपको थोड़ा समझाता हूं, वो इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन इस तरफ होगा Area Vector, क्योंकि ये बोथ साइड ओपन सरफेस है, मतलब मेरा हाथ है ना, इधर भी ओपन इधर भी ओपन, तो आप Area Vector इधर भी ले सकते हैं और Area Vector इधर भी ले सकते हैं। It is up to you. जो भी Area Vector आप पकड़ेंगे in case of open surface, वो आप पूरे न्यूमेरिकल के दौरान वही मान के चलेंगे। अगर कहीं पे क्लोज सरफेस मिल जाता है, जैसे मैंने एक बॉक्स रख रखा है, इससे मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, थोड़ा मैं इसको साफ भी कर लेता हूं, थोड़ा गंदा लग रहा है। <laughs> तो ये देखिए, मान लीजिए ये क्लोज सरफेस है, तो क्लोज सरफेस में इस टॉप वाले का एरिया, क्योंकि ये तो एरिया का मैग्नीट्यूड है, इसका Area Vector किधर होगा? Perpendicular to the surface and outside, बाहर की तरफ, अंदर की तरफ नहीं। कोई भी क्लोज सरफेस आप लेंगे उसमें Area Vector perpendicular to the surface तो रहेगा, लेकिन आउटसाइड टू द सरफेस रहेगा सरफेस एरिया। ये जो सिलिंड्रिकल पार्ट है, यहां सरफेस एरिया यहां पर ऐसे रहेगा बाहर की तरफ, इस तरफ ये ऐसे रहेगा, और नीचे वाले का सरफेस एरिया नीचे की तरफ रहेगा, बाहर की तरफ। तो इतनी बात हमें पकड़नी है। आगे बात शुरू करते हैं इसके आगे, और बातों को समझते चलेंगे तो आप बात समझ पाए होंगे। प्लेन सरफेस है तो Area Vector perpendicular both side, जिधर भी आपको पकड़ना है पकड़ लीजिए। और उसका अगर Area Vector को मैं यहां पर एस से दिखा दूं इस केस में, ये रेड कलर शायद चूज कर लिया था मैंने, तो ये Area Vector अगर एस है तो एस को क्या लिखते हैं भाई, अगर रेक्टेंगुलर शीट है तो इसका एरिया हो जाएगा, तो मैं यहां पर एस लिख देता हूं, इसका सॉरी इसका मैग्नीट्यूड मतलब एरिया, और एक नॉर्मल वेक्टर जिसे हम एन कैप लिख सकते हैं, जो कि perpendicular to the surface area है। इतनी बात हमको ध्यान रखनी है कि एरिया को Area Vector ट्रीट करना है। ओपन सरफेस है तो किसी भी साइड Area Vector ले लीजिए, सरफेस एरिया उसका मैग्नीट्यूड है, direction perpendicular to the surface, open surface है तो एनी साइड जो मान के चले मानते रहें। अगर क्लोज सरफेस है, जैसे मैंने सिलिंड्रिकल बॉक्स दिखाया या कोई क्यूबिकल बॉक्स ले लेंगे, तो वहां पर आप outside the box, outside the surface area लेंगे, इनसाइड नहीं लेंगे। तो ये सरफेस एरिया ये फ्लक्स के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है और यहीं से बात शुरू होती है। अब इससे बात जुड़ती है अगली Electric Flux की। तो Electric Flux क्या है? तो Electric Flux का देखिए फॉर्मूला भी देखिए और जो चीज लिखी हुई इन्होंने क्या लिखा हुआ है, Electric Flux वो number of electric field line lines हैं जो परपेंडिकुलरली किसी एरिया से पास होती हैं। तो electricflux associated with the area is the number of electric field lines passing through the area perpendicularly. ये मतलब है कि अगर कोई एरिया है ऐसे तो इससे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जा रही हैं उसी को Electric Flux बोलते हैं। और इसका फॉर्मूला ये लिखा हुआ है, यहां लिखा, मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं, Electric Flux एक स्केलर क्वांटिटी होती है फाई नोटेशन है फ्लक्स का, फाई बोलते हैं इसको, और यहाँ पर ई लिख देते हैं तो Electric Flux लिख देते हैं, क्योंकि मैग्नेटिक फ्लक्स भी होता है तो फाई के नीचे एम लिख देते हैं वहां पर, यहां पर फाई के नीचे ई Electric Flux, और ये हो जाता है दोनों वेक्टर क्वांटिटी है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी और साथ में ये सरफेस एरिया मैंने बात किया था, बोथ आर ये dot product of both the things, both vector quantities हैं। और इसका जो मैग्नीट्यूड आ जाएगा वो आ जाएगा E delta S cos theta. ये क्या है Electric Flux? Electric Flux आपके एग्जामिनेशन में इसकी डेफिनेशन बहुत पूछी जाती है, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये डेफिनेशन आपको मालूम होनी चाहिए। यहां पर देख लेते हैं, जब हमारा ये जो सरफेस एरिया है, Area Vector उसके परपेंडिकुलर है, तो इस डायरेक्शन में देखिए Area Vector आ गया, डेल्टा एस का डायरेक्शन, और इलेक्ट्रिक फील्ड भी इसी डायरेक्शन में है, तो अगर दोनों ही इसी डायरेक्शन में है तो थीटा की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो डिग्री। इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर ही है और सरफेस एरिया के परपेंडिकुलर आपका Area Vector भी है, तो दोनों में एंगल जीरो डिग्री आया, तो Electric Flux कितना बना यहां पर, फाई ई लिख दें अगर, ई इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, इसका जो एरिया है डेल्टा एस, और ये रहा कॉस जीरो डिग्री, तो ई डेल्टा एस आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं। यहां पर देखिए एंगल पर है, यहां पर हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन देखिए कैसी है, मैं रेड कलर ले लेता हूं, शायद आराम से दिख जाएगा। ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है देखिए, और इसका जो Area Vector है सीधा ऐसे रखा हुआ है ना, तो Area Vector तो इधर ही जाएगा, Area Vector का डायरेक्शन इधर ही है, ये एन कैप Area Vector जो कि परपेंडिकुलर टू द सरफेस होता है। तो इन दोनों के बीच में देखिए ये जो एंगल बना, दिस इज थीटा। तो यहां पर आप फॉर्मूला जब लगाएंगे फाई, तो क्या लिखेंगे, ई डेल्टा एस और कॉस थीटा, या इसीलिए डॉट प्रोडक्ट में लिख देते हैं हम लोग phi is equal to E dot D S. इसको आप पकड़ के रखिए। और Electric Flux की डेफिनेशन काफी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। Electric Flux एक स्केलर क्वांटिटी है, सिंपली इसका हम लोग एडिशन कर देते हैं, इसमें कोई डायरेक्शन नहीं पाई जाती। ठीक है, इसकी यूनिट्स कुछ देख लेते हैं बेटा। इसकी unit Electric Flux is a scalar quantity जैसी बात की, यूनिट की बात करेंगे तो एक यूनिट होती है इसकी न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम निकाली गई है, जैसे हम लोग निकालते हैं। और सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे तो वहां पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्ट उसकी यूनिट होती है एसआई, उस फॉर्म में लिखेंगे तो वोल्ट मीटर। तो both are the units of Electric Flux. बात समझ में आई होगी, इसको पकड़ के रखिए। एक Numericals करते हैं जिससे बेहतर ढंग से हमारी बात हमारे जहन में चली जाए।
यहाँ लिखा है ई, एक Electric Field लिखा हुआ है, वेक्टर क्वांटिटी होती है Electric Field वेक्टर फॉर्म में। Calculate the electricflux through a surface of area 20 units. 20 units का मतलब है इसका मैग्नीट्यूड है। अच्छा सर, किस डायरेक्शन में ये है उसके लिए इन्होंने बोल दिया इन वाई जेड प्लेन। तो देखिए यहाँ पर मैं बनाता हूँ, आपको अच्छी तरह समझ में आए इसलिए, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और साहब ये रहा जेड एक्सिस। बढ़िया, एक जो सरफेस एरिया है वो वाई जेड प्लेन में, तो वाई जेड देखिए वाई, वाई जेड प्लेन ये है, तो ये देखिए आपका ये कोई आप यहाँ पर ऐसे मैंने बना दिया, दिस इज द कोई सरफेस एरिया है। बात समझ में आपकी आई होगी, वाई जेड प्लेन है ये, ये क्या है, वाई जेड प्लेन। अच्छा, इसका Area Vector किधर होगा, इसके परपेंडिकुलर होगा, तो Area Vector का डायरेक्शन होगा इस तरफ, और ये कि, किसका डायरेक्शन है, एक्स एक्सिस का। एन कैप जो लिख रहे हो ना, एन कैप जो लिखेंगे वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, बेसिकली, बेसिकली वो आई कैप की डायरेक्शन में जा रहा है एक्स एक्सिस की तरफ। तो अगर मैं Area Vector लिखना चाहूँ, ये देखिए, तो इसका मैग्नीट्यूड एस और एरिया, इसका डायरेक्शन, तो डायरेक्शन क्या रहा, आई कैप, एक्स एक्सिस की तरफ है ना, तो एस की जगह 20 हो गया और ये रहा आई कैप, ये हो गया एरिया। What is this, this is area vector. Area vector flux निकालना है, phi E, E dot S, area vector. ये रहा six I cap plus three J cap plus four K cap, dot product twenty I. अब डॉट प्रोडक्ट तो इलेवेंथ में काफी सीखा है, केवल आई वाला ही पार्ट मिलेगा, तो ये क्या हो जाएगा छह इंटू बीस, बाकी तो सब जीरो हो जाएँगे, तो 120 यूनिट्स, 120 यूनिट्स आपका आंसर आ गया। स्केलर क्वांटिटी है तो कोई आई जे के नहीं आने वाला, और इस तरीके से ये आंस-, ये आंसर आपके हाथ में है। तो आपको ये बात सीख लेनी चाहिए, उम्मीद है इस बात को आप पकड़ भी पाए होंगे। नोट कर ले, मैं हट जाता हूँ, फिर आगे हम लोग चलेंगे। तो हम लोग ने दो बेसिक चीजें सीख ली Gauss's Theorem के लिए जरूरत थी, Area Vector जो फ्लक्स में इस्तेमाल होगी और Electric Flux खुद जो Gauss's Theorem में इस्तेमाल होगा। अब हम लोग Gauss's Theorem पढ़ लेते हैं। तो देखिए Gauss's Theorem क्या है। तो Gauss's Theorem क्या बोलती है, ये आपका रिलेशन स्टैब्लिश करती है Electric Flux में और charge inside the close surface में, कि चार्ज क्लोज सरफेस के अंदर कितना है, उससे निकलने वाला फ्लक्स कितना होगा, इसके बीच का ये रिलेशनशिप स्टैब्लिश करती है। क्या बोलती है? बोलती है Gauss theorem states that the total flux through a close surface, ध्यान दीजिएगा ये कहानी क्लोज सरफेस के लिए ही है, any close surface. The total flux through a close surface is 1 upon epsilon naught times the net charge enclosed by the closed surface. Net charge enclosed भी रखें by the closed surface. Mathematically यहां पर देखिए लिखा है फाई ई, मैं एक बार और लिख देता हूं, फाई ई स्केलर क्वांटिटी है। आप ये क्लोज सरफेस के लिए सिंबल लगाते हैं, ऐसा गोला लगा देते हैं मतलब क्लोज सरफेस, और ई डॉट डी एस या ई डॉट एस कर देता हूं, और यही जो ये टोटल फ्लक्स है ये कितने के बराबर होगा, Q inside net, Q inside net upon epsilon naught. Epsilon naught तब लेते हैं जब फ्री स्पेस हो, और फ्री स्पेस की जगह अगर कोई मीडियम है तो एप्सिलॉन उस मीडियम का लग जाएगा। क्यू इनसाइड कहने का क्या मतलब है कि नेट चार्ज कितना है उसके अंदर। अगर कोई मैं सरफेस, किसी भी क्लोज सरफेस के लिए, मान लीजिए थ्री डी स्ट्रक्चर है अमीबा टाइप का, <laughs> तो भी इसके लिए गॉस थ्योरम वैलिड होती है। क्लोज सरफेस तो है ही है, बशर्ते आप इसको संभाल नहीं पाएंगे, हम लोग निकाल नहीं पाएंगे क्योंकि हमें सिमेट्रिसिटी चाहिए होती है, हम इसको निकाल नहीं पाएंगे, लेकिन ट्रू है इसके लिए गॉस थ्योरम। तो यहां पर मान लीजिए प्लस टू चार्ज है कुलाम और माइनस तीन कुलाम है, ठीक, और एक मैं यहां समझाने के लिए एक प्लस पांच कुलाम का चार्ज यहां भी ले लेता हूं, और मैं ये जानने की कोशिश करता हूं कि इस पॉइंट पी पर कि, कितना Electric Flux बन रहा है या निकलेगा। तो इससे निकलने वाला जो Electric Flux होगा पी पर कह लीजिए आप, वो अगर मैं लगाऊं तो पी का मतलब है टोटल इससे कितना निकलेगा, टोटल फ्लक्स, टोटल पी की, पी की ही बात नहीं कर रहा हूं, टोटल जितना निकलेगा, Q inside net, Q inside net upon epsilon naught. Net कितना चार्ज है, प्लस टू कूलाम माइनस तीन कूलाम अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो माइनस वन कूलाम आ गया नेट चार्ज, और ये रहा एप्सिलॉन नॉट, जो भी वैल्यू आई नेट चार्ज के रूप में। तो नेट चार्ज इनसाइड इसको नहीं लोगे फ्लक्स के समय, क्योंकि आप क्या बता रहे हो, total charge, net charge inside the close surface. Close surface के अंदर कितना चार्ज है, बाहर कितना, उससे कोई मतलब नहीं। तो ये total flux associated with close surface, close surface मतलब कैसी भी हो, बढ़िया। अगर हम ये जानने की कोशिश करें कि जो फ्लक्स निकल रहा है पी पॉइंट पर कितना इलेक्ट्रिक, किस किस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो ये जो पी पॉइंट है ना, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इन तीनों की वजह से होता है। ध्यान रखिएगा, फ्लक्स तो केवल इनसाइड द चार्ज वाला मामला है, लेकिन जब इलेक्ट्रिक फील्ड की हम बात करते हैं तो यहां पर अगर ईपी की बात करें तो उसके लिए ये भी रिस्पॉन्सिबल है, ये भी रिस्पॉन्सिबल है, ये भी रिस्पॉन्सिबल, तीनों मिलकर जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनाते हैं पी पर, वो लिया जाता है, वो होता है। कंफ्यूज नहीं हो रहे होंगे। जब हम फ्लक्स की बात करेंगे तो क्यू इनसाइड नेट चार्ज लेंगे, जो उसके अंदर है नेट चार्ज, क्लोज सरफेस के अंदर। इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करेंगे तो यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो बन रहा है उसके लिए अंदर और बाहर दोनों चार्ज रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये मैंने काफी अच्छी चीज आपको बताई है, इसको पकड़ के रखिएगा। अब ये जो हमारा Gauss's Theorem होता है, ये Gauss's Theorem एक तरह का alternate form of Coulomb's law है। कूलाम लॉ किसी चीज को अगर दो पन्ने में सॉल्व करता है तो अगर उसमें हमें सिमेट्रिसिटी मिल गई, क्या मतलब है सिमेट्रिसिटी का बताऊंगा अभी, कहीं सिमेट्रिसिटी मिल गई तो हम लोग Gauss's Theorem की मदद से वो दो ढाई पन्ने का कार्यक्रम चार लाइनों में खत्म कर देते, बशर्ते सिमेट्रिसिटी मिलनी चाहिए। और सिमेट्रिसिटी नहीं मिली तो Gauss's Theorem तो क्लोज सरफेस के लिए एप्लीकेबल होगी, लेकिन हम उसको कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे, संभाल नहीं पाएंगे। उम्मीद है बात पकड़ पा रहे होंगे। अब इसके आगे इसका प्रूफ करा देता हूं आपको जल्दी से, कभी-कभी पूछ लेते हैं। Proof of Gauss's Theorem, जब पढ़ ही रहे हैं तो पूरी बात पढ़ें। तो ये इतनी बात आप समझे होंगे Gauss's Theorem का मामला क्या है। ये इस लिखने को भी एग्जाम में आती है, इस पे सवाल भी आते हैं, तो हर चीज आ सकती है इसके अंदर, इंपॉर्टेंट है ये। तो जहां तक हेडिंग मैंने डाल रखी थी प्रूफ ऑफ Gauss's Theorem, तो प्रूफ क्या है बात शुरू करते हैं। Gauss's Theorem तो मैंने आपको बताई दी है। अब इसके प्रूफ के लिए, सिंप्लिसिटी के लिए हम एक चार्ज लेते हैं, जो चार्ज यहां रखा है कहीं पर, और एक सरफेस लेंगे जो स्फेरिकल सरफेस होगी, इसी के अराउंड ऐसे एक सरफेस लेते हैं। ये है स्फेरिकल सरफेस और फुटबॉल टाइप की, और इसी सरफेस को हम बोल रहे हैं ये गॉसियन सरफेस है। हमें क्लोज सरफेस मौजूद हो तो ठीक है, नहीं तो हाइपोथेटिकल भी ले सकते हैं। बस हमें ऐसी लेनी होती कि सिमेट्रिसिटी मिले। क्या सिमेट्रिसिटी का मतलब है बताता हूं अभी, है ना। तो ये गॉसियन सरफेस है, यही जो हमारी स्फेरिकल सरफेस है। अब ये क्यू चार्ज यहां पे रखा है। क्यू चार्ज रखने की वजह से अगर हम कहीं पर भी ये डिस्टेंस कुछ ले लो, ये डिस्टेंस ले लेते हैं आर, रेडियस ले ली सपोज करिए आर, तो यहां छोटा सा पोर्शन अगर मैं लूं which is ds area, area, तो ये जो एरिया है आप देखेंगे Area Vector परपेंडिकुलर आउटसाइड रहेगा, तो टेंजेंट के परपेंडिकुलर Area Vector गया इधर विच इज डीएस।
और इलेक्ट्रिक फील्ड भी इसका रेडियल होता है, उसका भी डायरेक्शन यही है। तो what is the angle between ds and E? Zero degree. Electric field जिस दिशा में है उसी दिशा में Area Vector भी है, और ये कहीं के लिए भी वैलिड है। यहां भी बात करेंगे तो यहां भी डीएस इधर और इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर, और इलेक्ट्रिक फील्ड आर डिस्टेंस पे लोगे तो ये स्फेरिकली सिमेट्रिक होता है, यानी जितनी वैल्यू ई की यहां है उतनी वैल्यू ई की यहां, क्योंकि आर आर तो हर जगह बराबर है, हर जगह ई सेम आएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हुआ इस पॉइंट पर अगर हम बात करें तो वैल्यू हो जाएगी E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और angle theta between E vector and ds vector is zero degree, यानी theta is equal to zero degree, ये भी हम समझ पाए। तो फ्लक्स एसोसिएटेड विद डीएस लिखें अगर, छोटा सा जो एरिया था, फ्लक्स एसोसिएटेड या थ्रू एसोसिएटेड विथ एरिया डीएस, तो हम क्या लिख सकते हैं, छोटा सा फ्लक्स जाएगा ई डॉट डीएस, फिर लिखोगे E D S cos zero degree, क्योंकि दोनों के बीच में एंगल जीरो था, तो ये वैल्यू बन जाएगी ई डी एस। बात समझ में आई होगी। टोटल फ्लक्स निकालना पड़े, टोटल फ्लक्स, तो हम इसको इंटीग्रेट कर देंगे, तो फाई ई, मैं येलो कलर कर लेता हूं, phi E is equal to integration of d phi E सारे के फ्लक्स के लिए। तो यहां पर इंटीग्रेट जब करने जाएंगे इसको तो क्लोज सरफेस में कर रहे हैं, ई डी एस को इंटीग्रेट। इलेक्ट्रिक फील्ड तो सेम है हर जगह, यहां भी इलेक्ट्रिक फील्ड सेम, यहां भी सेम, यहां भी सेम, मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूं, हर जगह इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू सेम है। तो ये ई बाहर आ गया और ये रहा ds। तो यहां पर देखिए फाई ई की वैल्यू कितनी मिली, ई इंटू क्लोज सरफेस का टोटल एरिया। तो क्योंकि ये स्फेरिकल इन शेप है, फुटबॉल टाइप है, तो four pi r square is the surface area into four pi r square is the surface area. E की वैल्यू यहां से पुट कर दो यहां, तो मैं यहां पर ई की value one upon four pi epsilon naught Q upon R square कर देता हूं put into four pi r square. तो फोर पाई आर स्क्वायर देखिए कैंसिल हो गया, यहां से वैल्यू हमको क्या मिली, phi E is equal to Q upon epsilon naught. और ये क्या है, this proves Gauss theorem, Gauss's theorem. तो ये अगर प्रूफ आपको गॉस थ्योरम का पूछा जाए तो इस तरीके से गॉस थ्योरम का प्रूफ आप कर दीजिएगा, ये एक बढ़िया तरीका हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे जो हम बार-बार सिमेट्रिसिटी की बात कर रहे हैं उसको थोड़ा इलोबरेट कर देते हैं जिससे आप बात पकड़ पाए। यहाँ देखिए, ये जो हमने स्फेरिकल सरफेस ली थी जिसे हम गॉसियन सरफेस बोल रहे थे, अगर ये चार्ज, देखिए बुद्धि लगाइएगा और मजा भी आएगा, क्यों चार्ज रखा है, तो हमने तो एक स्फेरिकल ली थी, स्फेरिकल की जगह हम ऐसी सरफेस भी ले सकते हैं। ये भी स्फेयर टाइप में टेढ़ा मेढ़ा है, है तो गोला फुटबॉल ही है लेकिन टेढ़ी मेढ़ी है ऐसे। तो गॉस लॉ इसके लिए वैलिड है, is valid for any close surface, for any closed surface. लेकिन यहाँ ये सिमेट्रिक फिगर नहीं है, जिससे प्रॉब्लम क्या होगी, हम इसको हैंडल नहीं कर पाएँगे। क्यों नहीं हैंडल कर पाएँगे? क्योंकि मान लीजिए हमने यहाँ पर एक डीएस बनाया, तो इलेक्ट्रिक फील्ड डीएस हो गया मान लीजिए इस तरफ, और इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ से जा रहा है तो रेडियली ऐसे गया, कुछ एंगल बना, यहाँ पे चले आए तो पता लगा इसका डीएस इस डायरेक्शन में है, इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, तो यहाँ एंगल थीटा वन था तो यहाँ एंगल थीटा टू आ गया, और कहीं जाएँगे तो थीटा थ्री आ जाएगा। तो इन सारी फ्लक्स को जब हम ई डॉट डीएस करेंगे, समझिएगा मेरी बात, तो हर के लिए थीटा बदल जाएगा ना, ई डीएस किसी के लिए कॉस थीटा वन, किसी के लिए कॉस थीटा टू, और कितना हर पॉइंट पे थीटा बदल रहा है, हम इसको हैंडल ही नहीं कर पाएँगे। तो सिमेट्रिसिटी कहने का क्या मतलब है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और जो Area Vector है उसमें एंगल हमारा मोटे तौर पर या तो 90 डिग्री बने या शून्य बने, मोटे तौर पर, या जो बने वो कांस्टेंट रहे चारों तरफ, तो कोई समस्या नहीं है। आप बात समझ पाए ना? क्योंकि पीछे वाले में क्या हुआ था, पीछे वाले में हमारा एंगल जीरो हो गया था सबके लिए, पूरे गोले के लिए, पूरे स्फीयर के लिए, तो हमें कोई तकलीफ नहीं हुई, सिमेट्रिसिटी हो गया। कहीं 90 मिलता तो सबके लिए 90 मिलता तो निपट लेते, या कोई ऐसी वैल्यू मिलती थीटा की जो बदलती नहीं तो भी ठीक था हमारे लिए, तो उसे सिमेट्रिसिटी, सिमेट्रिसिटी बोलेंगे आप। अदरवाइज अगर ये सिमेट्रिक फिगर नहीं हुई तो हमारे लिए गॉस लॉ वैलिड तो है, हम उसको संभाल नहीं पाएँगे, हम कैलकुलेट नहीं कर पाएँगे। बात समझ के होंगे मेरे ख्याल से। यही सिमेट्रिसिटी की बात की जाती है। और इसी में दो बातें और जोड़ते हैं गॉसियन सरफेस के बारे में। अब आपको देखिए बात पकड़ में पूरी आ जाएगी कि गॉसियन सरफेस फिर क्या होती है। आपसे पूछे जाए एक्सप्लेन गॉसियन सरफेस, एग्जाम में लिखने लिखने को आ जाता है तो इस तरह लिख दीजिएगा, एनी हाइपोथेटिकल क्लोज सरफेस, सरफेस बंद होनी चाहिए, क्लोज्ड, कोई भी hypothetical close surface enclosing a charge is called the Gaussian surface of that charge. Charge को इनक्लोज कर रही हो। It is chosen to evaluate the surface integral of the electric field produced by the charge enclosed by it, which in turn gives the total flux through the surface. वही जैसे हमने स्फेरिकल एक हाइपोथेटिकल सरफेस एरिया ले लिया तो उस तरीके से ले सकते हैं। और बाद में ये चीज लिखी भी है, इंपॉर्टेंस क्या है कि आपकी जो क्लेवर चॉइस है सरफेस, गॉसियन सरफेस की, कि आप जो क्लोज सरफेस चूज कर रहे हैं वो आप कितनी बुद्धिमानी से चूज कर रहे हैं उससे, क्योंकि सिमेट्रिसिटी लानी है। अगर आप बुद्धिमानी से चूज करेंगे तो आपका सवाल या आपका जो केस है वो इजीली सॉल्व हो जाएगा। चार लाइन में सिमेट्रिसिटी मिल गई तो। जैसे यहां की बात करें, अगर ये क्लेवर चॉइस नहीं थी हमारी क्लोज सरफेस की तो भसड़ मच गई यहां, हम नहीं संभाल पाए। ये हमारी क्लोज चॉइस थी, स्फेरिकल ढूंढना, स्फेरिकल गॉसियन सरफेस पकड़ना क्लेवर चॉइस थी, इसलिए हमने चार लाइनों में गॉस लॉ को प्रूफ कर लिया। बात पकड़ में आई होगी। तो ये आप थोड़ा, मैं इसको प्रूफ भी दिखा देता हूं, कहीं शायद नोट करने का मौका आपको नहीं दिया था। ये आप, अ, प्रूफ थोड़ा सा नोट कर लीजिए, बाकी मैं Telegram, Arvind Academy Telegram channel पे तो आपको दूंगा ही। और ये यहाँ पर प्रूफ हो गया था, देखिए कोई दिक्कत नहीं। फिर मैंने कुछ बातें आपको समझाई जिससे फंडा आप समझ पाए अच्छी तरीके से। और उसके बाद ये गॉसियन सरफेस की बातचीत चल रही थी, ये भी मैंने आपको बताया कि इंपॉर्टेंस क्या है, गॉसियन सरफेस कैसे चूज करेंगे और गॉसियन सरफेस का मतलब क्या रहा। ठीक है, अब एक कदम और आगे चलते हैं। यहां पर देखिए एक और कहानी आपसे पूछी जाती है, जब पढ़ रहे हैं तो सब कुछ पढ़ेंगे। Coulomb's law for from Gauss's theorem. अब वहां पर गॉस थ्योरम प्रूफ की थी, आप कह रहे हैं कि गॉस थ्योरम से कूलम्ब्स लॉ प्रूफ कर दो, एक तरीके से उसी का उल्टा, बड़े आराम से प्रूफ कर देंगे, कोई परेशानी नहीं है। अगेन क्या करते हैं, हम चार्ज कोई रख लेते हैं सेंटर पर, पॉजिटिव चार्ज रख लिया और इसकी एक Gaussian surface, spherical Gaussian surface पकड़ लेते हैं, स्फेरिकल इस तरीके से। ये फिगर बड़ी अच्छी नहीं बनी है, सेंटर शायद ये नहीं है, फिर भी कोई बात नहीं, आप मोटे तौर पे इसको पकड़ लें। अब हमको ये पता है कि क्योंकि ये स्फेयर है, ये स्फेरिकल शेप है, फुटबॉल टाइप का स्ट्रक्चर कह लीजिए, हॉलो स्फेयर कह लीजिए, तो ये जो, अ, सेंटर पे रखा है चार्ज आपका, वो लिख देता हूं जिससे सेंटर पता चले। अब यहां पे Electric Field कहीं भी आप लेने जाएंगे, Electric Field की बात करें तो हर जगह Electric Field की वैल्यू सेम रहेगी, हमको मालूम है, और रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन में रहेगी। तो हर जगह Electric Field सेम और रेडियली आउटवर्ड, तो due to symmetry, due to symmetry magnitude of E is same for same R. भाई आर अगर यहाँ से ले रहे हैं या कहीं और से ले रहे हैं तो आर अगर सेम है तो Electric Field का मैग्नीट्यूड सेम रहेगा and radially outwards, and radially outwards, ये बात हम लोग यहाँ पर पकड़ पाए। अब सपोज करिए यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा एक एरिया ले लेते हैं, सरफेस एरिया ले लिया। ये सरफेस एरिया कितना है, डीएस। अब इसमें मैं मालूम, मालूम है कि Electric Field का डायरेक्शन ये है और सरफेस एरिया डीएस भी, Area Vector भी इसी डायरेक्शन में है, तो एंगल कितना हो गया यहाँ, 0 डिग्री। बात पकड़ में आई। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ surface flux associated with d phi E, direct लिख रहा हूँ। यहाँ पर आप ई डॉट डी एस कर सकते हैं। ये फ्लक्स, छोटा सा flux associated with this surface area है, तो ई डॉट डी एस आपने किया। अब एक कदम और बढ़ाएँगे तो इसको लिख देंगे ई डी एस कॉस 0 और ये वैल्यू हो जाएगी ई डी एस। बात समझ में आई होगी। अब नेट फ्लक्स लिख दूँ अगर मैं, या total flux, net flux through close surface S, ये एस ले लेते हैं क्लोज सरफेस, इससे कितना होगा, तो फाई ई जो टोटल फ्लक्स होगा वो इंटीग्रेट कर दे, कर देना चाहिए हमको डी फाई ई को। तो यहाँ हमने क्लोज सरफेस पे इंटीग्रेशन कर दिया E dot E D S पे, ये जो वैल्यू आई थी हमारी। Electric Field हर जगह बराबर है, आर बराबर तो Electric Field बराबर, तो Electric Field चला गया देखिए बाहर, और ये वैल्यू हो गई डीएस। और एक कदम और आगे बढ़ा लेते हैं और ये फाई ई की वैल्यू कितनी हो गई, Electric Field और ये surface area which is into 4 pi R square. तो एक इक्वेशन हमारी ये बन गई कि टोटल फ्लक्स कितना आया, E into 4 pi R square. और फ्रॉम Gauss's Theorem क्या आएगा, फ्रॉम Gauss's Theorem वो ये बोलती कि जो टोटल फ्लक्स होता है वो Q inside upon epsilon naught होगा। अगर हमारा जो मीडियम है वो वैक्यूम या फ्री स्पेस है तो Q inside कितना रहा विच इज Q, और ये एप्सिलॉन नॉट, ये इक्वेशन नंबर 2 फ्रॉम Gauss's Law. 1 2 से फ्लक्स तो सेम ही है ना, तो मैं लिख सकता हूँ फ्रॉम 1 एंड 2, इक्वेट कर देते हैं। फोर पाई आर स्क्वायर बराबर क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो ये वैल्यू क्या हो गई, E इज इक्वल टू, इसको नीचे ले आइए, one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये देखिए क्या है, दिस प्रूफ्स कूलम्ब्स लॉ। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, अगर मैं फोर्स की बात कर दूं Q1 Q2 की, तो फोर्स क्या होता है, Q नॉट इंटू ई। तो आप लिख देंगे one upon four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square. This proves Coulomb's law. तो ये देखिए मैंने पूरी बात आपको बताई कि आप Gauss's Theorem को प्रूफ कैसे करेंगे और Gauss's Theorem से कूलम्ब्स लॉ कैसे निकालेंगे। कैसा भी सवाल आए आप संभाल पाएंगे। तो मैं फटाक से आपको ये दिखा देता हूं, आप इसको नोट कर सकते हैं। फिर Gauss's Theorem के ऊपर जो सवाल बनते हैं उसको भी करने की हम लोग फटाफट कोशिश करेंगे। तो ये बात आप नोट कर लें तेजी से, और ये मैं थोड़ा ऊपर ले जाता हूं, तो ये आप पॉज करके अब तक आपने नोट कर लिया होगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं, और ये क्वेश्चन बड़ा फेमस है। आपके यहाँ दो ही टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बेटा, एक तो क्यूब आता है, एक सिलेंडर आता है। हर बार 99% यही आता है, दोनों ही मैं करा दूंगा जिससे आपको तकलीफ ना रहे। एनसीईआरटी का सवाल है, एग्जाम में कई बार आ चुका है, ऐसे ही क्वेश्चन आवेंगे एग्जाम में, है ना। तो चलिए देखते हैं। The electric field components in figure are E X is equal to, ये अल्फा है, अल्फा एक्स की पावर हाफ, ई वाई और ई जेड की वैल्यू जीरो है। यानी इस डायग्राम में देखें तो एक्स एक्सिस की तरफ तो इलेक्ट्रिक फील्ड है, लेकिन E Y component, E Z component शून्य है according to question. In which alpha की वैल्यू दे रखी है 800 newton per coulomb metre square. Calculate the flux phi E through the cube. इस क्यूब से कितना फ्लक्स जा रहा है हम ये निकालने की चेष्टा <laughs> करेंगे। और दूसरा क्या है, the charge within the cube, इस चार्ज के अंदर, इस क्यूब के अंदर कितना चार्ज है ये भी निकालने की कोशिश करेंगे। और ये ए दे रखा है और ए की वैल्यू 0.1 मीटर दे रखी है। देखिए ए है और सारे डायमेंशन ए ए लिखे हुए हैं। तो यहां पर अगर आप, मैं शुरू करूं निकालना, तो आप क्योंकि ये देख पा रहे हैं कि यहां जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका डायरेक्शन इसके हिसाब से एक्स एक्सिस की तरफ है। मैं एक मोटी सी लाइन बनाता हूं ऐसे आपको समझाने के लिए। इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा ही है क्योंकि इस फॉर्मूले में देखिए एक्स बदलेंगे आप, ये एक्स सेंटर से है, अल्फा कांस्टेंट है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी होगा लेकिन डायरेक्शन एक्स एक्सिस की तरफ ही है। इस पॉइंट पर कुछ और इलेक्ट्रिक फील्ड, इस पे कुछ और, यहां कुछ और, लेकिन डायरेक्शन इज दिस वन। तो ये जो चार यहां पर आप, मैं इसको शेड कर देता हूं और इधर वाले को शेड कर देता हूं। बाकी इसके चार सरफेसेस आपको दिख रहे होंगे। मैं टॉप के लिए वन, पीछे वाले के लिए टू, आगे वाले के लिए थ्री, नीचे वाले को फोर लिखता हूं, और फाइव वाला मैं इसको पांचवा नंबर बोल देता हूं और इसको छठा नंबर सरफेस बोल देता हूं। बात समझ में आई होगी। अब यहां पर देखिए ध्यान से कि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है और इसका Area Vector किधर है, इस डायरेक्शन में। ये मैं डीएस लिख देता हूं, चलो। तो दोनों में कितना एंगल हो गया, 90 डिग्री। तो इससे एसोसिएटेड फ्लक्स क्या हो जाएगा, शून्य, क्योंकि कॉस 90 जीरो होता है। अभी मैं लिख के दिखाऊंगा आपको जिसे बिल्कुल तकलीफ ना हो। इसी तरीके से नीचे वाले की कहानी, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, Area Vector नीचे, फिर 90 डिग्री एंगल। और इसी तरीके से इस वाले का, अगर ये मेरे पास क्यूब यहां है नहीं, एक क्यूब मैंने रख रखा था समझाने के लिए, मुझे अगर मिल जाए तो मैं दिखा सकता हूं, लेकिन शायद मिलेगा नहीं। तो आप ये समझ लीजिए, हटा दिया शायद किसी ने, ये सरफेस अगर है, इसकी बात कर चुका था, मैं फ्रंट सरफेस की बात कर रहा हूं, ऐसे ही हाथ से समझा देता हूं। पार्ट्स, ये फ्रंट सरफेस है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जा रहा है ऐसे और इसका Area Vector आपकी तरफ है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे, Area Vector आपकी तरफ, तो 90 डिग्री बन गया। तो ये जो चारों एक कमरे में आप बैठे हैं, टॉप और बॉटम छोड़कर चारों दीवालों पर, ये दो दीवार बाजू की, दो आगे पीछे की, इन सब में जो फ्लक्स एसोसिएटेड होगा वो शून्य होगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड और Area Vector के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। ठीक, मैं लिख के दिखाता हूं। तो मैं यहां पर अगर इस बात की चर्चा को आगे बढ़ाऊं, बढ़ाऊं कि टोटल फ्लक्स निकालने जाऊं तो मैं लिखता हूं close surface E dot D S. तो देखिएगा क्या तरीका अपना रहा हूं, यहां एस नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, ये गोला लगा दिया क्लोज सरफेस। अब ये क्लोज सरफेस के लिए अलग-अलग सरफेसेस से जाने वाले फ्लक्स को जोड़ के लिख देना चाहिए हमको। तो मैं यहां इसको ऐसे लिख रहा हूं, पहली सरफेस के लिए ऐसे लिखा जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, और मैं इसको डीएस लिख देता हूं, या आप डी एस वन भी लिख सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, और प्लस डॉट, और ये रहा सेकंड वाला जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड है डीएस, इसी तरीके से तीन नंबर, इसी तरीके से ध्यान दीजिएगा ये चा-, जिसे आपको हमेशा के लिए फुर्सत हो जाए और बातों को आप समझ सकें। अब ये रखते हैं पांच नंबर और ये रहा हमारा छह नंबर।
ठीक। अब ये जो एक से लेके चार नंबर हैं उसमें हमेशा Electric Field और Area Vector के बीच में 90 डिग्री एंगल बन रहा है। तो मैं इसको लिख नहीं रहा हूं, यहीं दिखा के आपको, चलिए मैं शो कर देता हूं यहां। तो इसको मैं लिखता हूं, तो यहां आप लिखेंगे क्या, E one D S cos 90 degree, देख रहे हैं। इसी तरह आप लिखेंगे इसको E two D S cos 90 degree. इसी तरह तीसरे का लिखेंगे, इसी तरह आप चौथे का लिखेंगे, क्योंकि चारों में एंगल कितना बना था, 90 90। अब बात आई पांचवें की, तो पांचवें का काम जीरो नहीं होगा, इसके बीच में एंगल क्या हुआ यहां समझ लेते हैं। यहां पर देखिए Electric Field का डायरेक्शन इधर है और Area Vector इधर है, ये डीएस, ये Electric Field, तो दोनों के बीच में कितना एंगल आया पांचवें के लिए, थीटा बराबर 180 डिग्री। बात पकड़ में आई, थीटा यहां पर कितना आया 180 डिग्री पांचवें के लिए। छठे के लिए Electric Field भी इधर और डीएस भी इधर, यहां पे थीटा कितना आया 0 डिग्री। बात समझ में आई होगी आपको। तो यहां पर मैं अगर लिखता हूं पांचवा नंबर पॉइंट, मैं अलग कलर से कर देता हूं जैसे दिखाई पड़े, तो मैं E5 लिखता हूं इसके लिए, जिसमें 180 डिग्री था जो डीएस लिखा और कॉस 180 डिग्री, और इसी तरह मैंने लिखा E6 DS cos इधर के लिए 0 डिग्री। बात समझ में आई होगी। अब ये सारी वैल्यूज हमारी जीरो हो गई, क्योंकि कॉस 90 की वैल्यू जीरो, कॉस 90 क्योंकि हमारा जीरो होता है, तो ये सारी वैल्यू हमारी खत्म हो गई चौथे नंबर वाली। पांचवी छठी बची, अब पांचवी छठी को जल्दी से निकाल लेते हैं। अब पांचवी का जो को Electric Field क्या आएगा, मैं येलो कलर यूज करता हूं, तो मैं यहां पे E5 लिख लेता हूं पहले। E5 पे कितना Electric Field है, अल्फा एक्स की पावर हाफ लिखा था, तो अल्फा लिखा, और यहां पर एक्स की डिस्टेंस कितनी है देखिए ए, तो यहां पर आपने एक्स की जगह ए लिख दिया, अल्फा ए हाफ। बात पकड़ में आ गई। अब फ्लक्स पांचवें नंबर पे क्या रहा, टोटल फ्लक्स, यहां की बातचीत करें तो वही जो मैं लिख रहा था E L dot D S जो आपको समझाया था, यानी Electric Field इनटू एस, और ये रहा कॉस 180 डिग्री। सब पूरा इंटीग्रेट करके आप लिखेंगे टोटल, तो ये वैल्यू कितनी आ गई, Electric Field number E L का मतलब पांचवा नंबर Electric Field है, लेफ्ट साइड या पांचवा नंबर आप लिख सकते हैं। तो इसके मैं लिख रहा हूं ई फाइव और साथ में अल्फा ए की पावर हाफ था, तो इसे आप क्या लिख देंगे, इसका मल्टीप्लिकेशन अल्फा ए करते हुए इंटू डेल्टा एस या ई फाइव रहने दें, और Area Vector मतलब ई फाइव रहने दिया और इसका टोटल एरिया क्या आ गया, एक साइड ए थी तो ये ए स्क्वायर आ गया, तो ये वैल्यू हो गई minus E five A square. बात समझ में आई ना, ई फाइव ई फाइव रह गया और ये डेल्टा कॉस वन एट्टी होता है माइनस वन, और डेल्टा एस कितना हो गया एरिया, तो ये एरिया इसका कितना है ए स्क्वायर, क्यूब है ना तो ए स्क्वायर हो गई साइड। इसी तरीके से बेटा अगर हम राइट साइड ये छह नंबर पॉइंट का निकालें, छह नंबर वाला ये सरफेस, तो यहां से डिस्टेंस कितनी है ए और ए टू ए, तो यहां Electric Field कितना होगा फॉर्मूले के अनुसार, अल्फा एक्स की पावर हाफ, तो अल्फा लिखा और ए की जगह आपने लिखा टू ए, क्योंकि डिस्टेंस कितनी थी बेटा टू ए। और यहां पर अब फ्लक्स लिख लीजिए फाइव सिक्स, तो फाइव सिक्स का मतलब क्या है E five into delta S और कॉस जीरो डिग्री। तो ये ई फाइव तो जो रहा ई फाइव वही लिखे रहने दिया, और यहां पर डेल्टा एस कितना है उसका इधर का भी जो एरिया है वो ए स्क्वायर है, तो वो रहा ए स्क्वायर, तो ई फाइव ए स्क्वायर आ गया। अब नेट फ्लक्स यहीं लगा देते हैं, टोटल फ्लक्स या नेट फ्लक्स, तो इन दोनों को जोड़ दीजिए, बाकी सब तो शून्य थे, यही दो तो बचे थे, तो इन दोनों को हम जोड़ देते हैं आपस में, E five plus E six, five five plus five six, तो वैल्यू रख देने चाहिए मुझे, तो अल्फा टू ए का ये कहाँ गई, ये वैल्यू लिख देते हैं यहाँ पर, पहले लिखी फाइव ए स्क्वायर माइनस और ये ई फाइव ना होके ई सिक्स चल रहा है भाई, ये ई सिक्स है और ई फाइव ऊपर वाला है, तो मैं इसको पकड़ रहा हूँ, पॉजिटिव में से निगेटिव घटा देता हूँ, तो ई सिक्स घटाने का मतलब जोड़ रहे हैं, तो minus E five A square. अब यहाँ पर आप थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, वैल्यू रख के इसका खेल खत्म कर देंगे। अब देखिए वैल्यू क्या हुई, ई फाइव ई सिक्स की, यहाँ ए स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, और ई सिक्स की वैल्यू कितनी है, ई सिक्स की वैल्यू हम लोगों ने निकाली है अल्फा टू ए की power half minus E five की वैल्यू कितनी है, अल्फा ए की पावर हाफ। अब देखिए इसमें से अल्फा भी कॉमन आ जाएगा और ए की पावर हाफ भी कॉमन आ जाएगा, तो अल्फा ए स्क्वायर हो गया और ए की पावर हाफ। यहां क्या बचा, यहां बचा रूट टू और यहां क्या बचा माइनस वन। अल्फा ए की पावर हाफ कॉमन ले लिया है। ये वैल्यू कितनी आई, अल्फा दो में आधा जोड़ेंगे तो five by two root two minus one. अब यहां पे थोड़ा सा और ऊपर करते हैं और वैल्यू डाल देते हैं। अल्फा की वैल्यू 800 थी, ए था 0.1, रूट टू माइनस वन बेटा सॉल्व करोगे तो 1.05 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम, ये आपको, आपको यहां पर इसका आंसर मिल गया कि नेट फ्लक्स इसके अंदर कितना है। उम्मीद है बात पकड़ में आई होगी कि कितना फ्लक्स इससे एसोसिएटेड है। एक चीज और पूछी थी कि चार्ज इनसाइड द क्यूब कितना है, तो चार्ज आप जानते हैं from Gauss theorem, from Gauss's theorem phi E की वैल्यू कितनी हो जाती है, Q inside upon epsilon naught. तो क्यू इनसाइड निकालना हो तो आप phi E into epsilon naught कर दीजिए। तो फाई ई हमको दे रखा है, इसी को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। देखिए फाई ई हो गया ये और एप्सिलॉन नॉट, तो 1.05 into epsilon naught is the answer. Epsilon naught की वैल्यू रख के आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर निकल आएगा 8.85 एंड सो ऑन। बस बात खत्म हो जाएगी। तो ये चार्ज इनसाइड कितना है 1.05 इंटू एप्सिलॉन नॉट और कितना फ्लक्स एसोसिएटेड है 1.05। इसको आप नोट कर लीजिए, फिर आगे की चीज मैं दिखाता हूं। आप इसकी वैल्यू रख के मल्टीप्लाई कर सकते हैं 1.05 इंटू 8.85 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व। ये जो भी आंसर आपको दे रहा होगा वो मिल जाएगा। ठीक है, तो मैं ये आपको ऊपर से दिखाता हूं, फिर ऐसे ही एक सवाल और लूंगा जिसे बिल्कुल बात आपको जबरदस्त क्लैरिटी के तहत मिल जाए। इसको आप नोट कर सकते हैं और इसको मैं थोड़ा ऊपर करता हूं जिससे कि पूरी बात आप ऐसे सवाल एग्जाम में आपको आते हुए मिलेंगे जिससे आपको कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। इसी में एक सिलिंड्रिकल फॉर्मेट आता है, उसको भी मैं बताने की कोशिश करूंगा। सवाल देखने में लंबा है, घबराइएगा बिल्कुल नहीं, है बहुत सरल, पहले से थोड़ा ट्विस्ट लिए हुए है। क्या ट्विस्ट लिए हुए है, यहां पर देखिए एक सिलेंडर है और टोटल इसका लेंथ 20 सेंटीमीटर है, सवाल में दिया हुआ है। सेंटर पर रखा है तो 10 सेंटीमीटर इधर है, 10 सेंटीमीटर इधर है। साथ में देखिए इसका जो रेडियस है 5 सेंटीमीटर है, शायद डायमीटर दी होगी, लेकिन जो भी डायमीटर 20, सिलेंड्रिकल लेंथ 20 सेंटीमीटर था, 10 इधर 10 उधर, और इसका रेडियस दे रखा है 5 सेंटीमीटर। ये एक्स एक्सेस है, ये वाई एक्सेस है। यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ऐसे दे रखा है, देखिए अगर पॉजिटिव एक्स है यानी जीरो के इस तरफ, तो इलेक्ट्रिक फील्ड देखिए पॉजिटिव है 200 आई कैप। पॉजिटिव होने का मतलब इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, और यहां पर देखिए एक्स की वैल्यू अगर जीरो से छोटी है यानी इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड, तो इलेक्ट्रिक फील्ड किधर दिख रहा है, माइनस आई कैप की तरफ, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड इसके इधर इस डायरेक्शन में है। यहां ये ट्विस्टेड डायरेक्शन भी इलेक्ट्रिक फील्ड का बदल दिया है, इसलिए थोड़ी सावधानी रख के हमें कर लेना चाहिए सवाल। पहले वाले में डायरेक्शन में फर्क नहीं था, एक्स डालो और सीधे निकाल दो। इसमें देखिए वेक्टर के फॉर्म में इन्होंने यहां पर लिख दिया है। अब चलिए सवाल समझ गए होंगे। अब यहां लिखा what is the net outward flux through each flat surface. ये जो फ्लैट सरफेस है ढक्कन नुमा, ये सिलेंडर अगर है, मैं पूरा कोशिश कर रहा हूं कि बढ़िया समझ में आए। ये जो है ये इससे जाने वाला फ्लक्स और इससे जाने वाला फ्लक्स निकालने की बात हो रही है। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, पहले पॉइंट को सॉल्व करने के लिए Area Vector लिख देते हैं। तो on left side, on left, uh, face हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, माइनस में लेफ्ट फेस में, ये लेफ्ट फेस ये हुआ तो ये है minus two hundred I cap newton per coulomb. Delta ये Area Vector हमारा कितना रहा बेटा जी, इसको हम लिख सकते हैं। अब ये Area Vector ना इस डायरेक्शन में होगा तो ये माइनस आई कैप के डायरेक्शन में, प्लस आई कैप तो उधर होता है पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो यहां पर मैग्नीट्यूड लिखें यानी कि minus delta S I cap, और एरिया का इधर डायरेक्शन है इसलिए माइनस आई कैप के डायरेक्शन में है। ये बात आप पकड़ पाए होंगे। फिर आगे चलते हैं, माइनस एरिया का मतलब है ये एक गोले में है, गोले का मतलब सर्किल में है, सर्कुलर एरिया है, तो पाई आर स्क्वायर लगा देंगे, तो pi R square I cap metre square. तो ये देखिए इस समय फ्लक्स कितना रहा, थोड़ा ऊपर कर लेना चाहिए। आउटवर्ड फ्लक्स, आउटवर्ड Flux phi E वो रहा ई डॉट एस, क्योंकि वेक्टर के फॉर्म में है तो वेक्टर के फॉर्म में हमें डॉट प्रोडक्ट निकाल लेना चाहिए। ई का वैल्यू हो गया minus two hundred I cap dot product minus pi zero point zero five का स्क्वायर इंटू आई कैप। अब आप जानते हैं कि I dot I तो वन होता, माइनस माइनस भी प्लस हो गया है, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का आ जाएगा one point five seven newton metre square per coulomb. आप डॉट प्रोडक्ट में जानते ही हैं कि I dot I की वैल्यू वन होती है, इतना तो आपको आइडिया है, और माइनस माइनस प्लस होके निकल आया। अब उस तरफ की बात करते हैं, right side of the face, वो भी निकाल लेते हैं यहां पर। तो on the right face, on the right face, right face में चले गए तो Electric Field कितना था बेटा, पॉजिटिव में था 200 आई न्यूटन पर कूलाम, और Area Vector हमारा क्या रहा, वो रहा delta S into I cap, क्योंकि यहां पर हमारा डेल्टा एस का डायरेक्शन कौन सा है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस डायरेक्शन में, तो आई कैप पॉजिटिव रहा हमारा, तो इसको लिखा पाई 0.05 का स्क्वायर इंटू आई कैप। अब इसका डॉट प्रोडक्ट निकाल दो। अब इसका अगर हम फ्लक्स निकाल देते हैं यहीं पर, आउटवर्ड फ्लक्स, तो वो हो गया phi E E dot D S. Electric field फिर निकालेंगे तो देखिए सब कुछ वही फिगर है पुरानी वाली, लिख देता हूं वैसे 200 I cap dot product pi R square वाला pi R square into I cap. इसको सॉल्व करेंगे तो फिर plus one point five seven newton metre square per coulomb आपका आंसर आ गया। तो दोनों फेसेस से कितना कितना फ्लक्स निकल रहा है ये आपको पता चल गया। नंबर टू पार्ट देखते हैं इसका क्या है, what is the flux through the side of the cylinder. तो देखिए साइड ऑफ द सिलेंडर से कुछ भी फ्लक्स नहीं जाएगा, उसका कारण क्या है, जो Electric Field है, ये डब्बा है, देखिए Electric Field है, पॉजिटिव एक्स में इस डायरेक्शन में है और निगेटिव में इस डायरेक्शन में है। इसका सरफेस का अगर 90 डिग्री आप लेंगे तो ऊपर ऐसे जाएगा, ऐसे लोगे तो भी 90 बन रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड और Area Vector में, और ऐसे ले रहे हो इलेक्ट्रिक फील्ड तो भी इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया में 90 डिग्री बन रहा है। तो 90 डिग्री का मतलब है कॉस 90 जीरो। तो इस स्फेरिकल से सरफेस से कोई भी फ्लक्स एसोसिएटेड नहीं होगा। तो ये बात भी आपकी समझ में आई होगी। चाहें तो हम लोग चलिए अगले, अगले पॉइंट, अगले स्लाइड में लिख लेते हैं। जब पढ़ रहे हैं तो तमीज से ही बात करें। For any point on spherical surface, spherical मतलब समझ गए होंगे, कर्व सरफेस लिख देना चाहिए। On curve surface E is perpendicular to delta S, so theta is equal to 90 degree, cos 90 0। तो जब भी फ्लक्स आप लेने जाएंगे आप लिखेंगे E डॉट डी एस, और इसमें मैं इसलिए समझा रहा हूं कि बात पकड़ लें, cos 90 और ये वैल्यू 0 हो जाएगी। नंबर 3 पॉइंट देखते हैं, यहाँ पे शायद नेट आउटवर्ड फ्लक्स की बात कही है। What is the net outward flux through the cylinder? Total flux को जोड़ दीजिए, हर, हर, अ, सरफेस से जाने वाला फ्लक्स। तो टोटल फ्लक्स लिखना होगा net outward flux through cylinder, through the cylinder. तो फाई ई की वैल्यू बेटा कितनी आई, दोनों को जोड़ दीजिए, बाकी कर्ड वाले से तो कुछ जा नहीं रहा था, राइट और लेफ्ट से जा रहे थे, तो दोनों को ऐड किया तो वैल्यू हो गई 3.14 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम हो गया, क्योंकि सिलेंडर के लेफ्ट वाले हिस्से और राइट वाले हिस्से से जा रहा था, कर्व्ड सरफेस से कोई भी फ्लक्स एसोसिएटेड नहीं था, सारे को जोड़ दिया। अगला, what is the net charge inside the cylinder, cylinder के अंदर कितना चार्ज है, तो वो नंबर, ये शायद नंबर 3 था, नंबर 4 फाई ई की जो वैल्यू होती है वो क्यू इनसाइड गॉस थ्योरम से, Gauss's Law या थ्योरम जो भी आप बोले, तो यहाँ क्यू इनसाइड अगर हम निकालने जाएंगे तो phi E into epsilon naught, phi E की वैल्यू है हो गई 3.14, एप्सिलॉन नॉट 8.85 इंटू 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, और ये वैल्यू आ जाएगी 2.78 इंटू 10 की पावर माइनस इलेवन कूलाम।
इस तरीके से आप ये जो सवाल था कर सकते हैं। ये दोनों ही क्यूब वाला भी और सिलेंडर वाला भी, ये दोनों ही मैंने फॉर्मेट आपको करा दिए हैं। तीसरा फॉर्मेट आने वाला नहीं है ना। एक छोटी सी चीज और आपको बता देते हैं, मेरे दिमाग में आ गई कि काहे उसको छोड़ा जाए किसी और प्रेजेंटेशन में, तो यहीं निपट लेते हैं। ये आप नोट कर लें पहले, ये आपने नोट मेरे ख्याल से कर लिया होगा। आगे मैं थोड़ा इसको ऊपर ले जाता हूं, ये आप नोट कर पाए होंगे। अगला लेते हैं बेटा, ये देखिए, ये नोट कर ली, स्लाइड तो पूरी क्लियर है, इसमें हटने हटाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, आपके यहाँ एनसीईआरटी में एक सवाल दिया है जो अक्सर घुमा फिरा के पूछते हैं, बहुत ही सरल है। वो कहते हैं कि एक चार्ज मैंने यहाँ पर ऐसे क्यों रखा है, जो सपोज करिए यहां से ए डिस्टेंस पर कोई एक स्क्वायर शीट रखी हुई है, जो मान लेते हैं जो बी इसका लेंथ और ब्रेथ है, ऐसे करके। अब पूछते हैं ये बताइए कि इससे जाने वाला फ्लक्स कितना होगा, क्योंकि ये तो ओपन है ना, तो ऐसे तो कैसे बताएं। तो हम लोग चालाकी क्या करते हैं कि एक हाइपोथेटिकल क्लोज सरफेस मानते हैं जिसे गॉसियन सरफेस कह रहे हैं, तो हम एक क्यूब बना लेते हैं। ये देखिए, ऐसे क्यूब बनाइए, थोड़ा छोटा क्यूब बनाया मैंने शायद, और उसके सेंटर पर ध्यान रखिएगा, सेंटर पर हमने चार्ज क्यू रखा, और ये जो डिस्टेंस थी इसकी, ये डिस्टेंस देखिए ए हो गई, और ये ऊपर वाली भी डिस्टेंस ए हो गई, ये सिमेट्रिक आ गया इस क्यूब के सेंटर पर। तो हमको ये मालूम है कि ये क्लोज सरफेस है अब, तो इससे जाने वाला जो फ्लक्स होगा वो Q inside upon epsilon naught होगा टोटल। बढ़िया। अब क्योंकि सिमेट्रिसिटी है, हर सरफेस से बराबर ही फ्लक्स जा रहा है, तो बॉटम वाले ये निचले वाले हिस्से से कितना फ्लक्स जाएगा, तो रिक्वायर्ड फ्लक्स क्या है, रिक्वायर्ड फ्लक्स वो इसका टोटल छह सरफेस हैं इसमें, गिन लीजिए, मतलब एक क्यूब में छह सरफेस होते हैं, तो ये इसको छह से डिवाइड कर दिया, ये काम हमारा बन गया और आंसर भी आ गया। इस तरह से सरलता से कर लेते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा बेटा कि अगर हम एक बड़ा सा क्यूब बनाते हैं, ये अगर क्यूब है और इसके सेंटर हमारा यहां कहीं है ओ, हमने चार्ज यहां पहुंचा दिया, सपोज करिए सेंटर ये था क्यूब का और चार्ज हमने अलग कहीं खिसका दिया है, तो टोटल फ्लक्स सेम रहेगा B, total flux through cube through cube वो कितना रहेगा बेटा? वो वही रहेगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. लेकिन अब हर सरफेस से जाने वाला फ्लक्स बदल जाएगा, किसी में ज्यादा किसी में कम। आप ये नहीं कह सकते कि इससे जाने वाला फ्लक्स को छह से डिवाइड कर दे, अब ऐसा नहीं होगा, सिमेट्रिसिटी नहीं रह गई। एक तरीके से सोचिए, एक बल्ब है जिससे रोशनी लाइट निकल रही है, उस बल्ब को अगर सेंटर पे रखेंगे तो सारी दीवारों पर सेम लाइट डालेगा वो, क्यूबिकल अगर बना हुआ है। और अगर उस सेंटर से आप हटा के यहाँ कर देंगे तो बल्ब की रोशनी इस पे ज्यादा पड़ेगी, इस पे थोड़ी कम पड़ेगी, जिसके पास होगा उस पे ज्यादा रोशनी पड़ेगी। तो अब जाने वाला फ्लक्स, इससे जाने वाला फ्लक्स फाइव वन, इससे जाने वाला फ्लक्स सब बदल जाएगा, सेम नहीं होगा। बात समझ में आ रही होगी जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। चार नंबर लिख दीजिए और भी पांच छह भी हो जाएंगे। तो all flux will be different but total flux will be same. बस ये पकड़ के रखिएगा। इसीलिए सिमेट्री फॉर्मेशन ढूंढते हैं जिससे हम ये तिकड़म लगा डिवाइड कर सके। इसमें डिवाइड नहीं कर पाएंगे, इसमें यहां रख दिया तो इससे जाने वाला फ्लक्स आपका इस पॉइंट से फाइव टू की value one by six Q upon epsilon naught नहीं होगी, कुछ और होगी। कैसे निकालते हैं वो जेई एडवांस का सवाल हो जाता है, उसमें सॉलिड एंगल आता है पिक्चर में, निकाल सकते हैं, रिलेशनशिप मालूम होनी चाहिए। तो हमारे बोर्ड्स में वो नहीं आने वाला, दूर दूर तक नीट में भी नहीं आता है, जेई एडवांस में आता है वो। ठीक, तो ये बात आप पकड़ लीजिए। मैंने कहा क्यों ना इसको आपके सामने रख दिया जाए, आप समझ गए होंगे, मेरे दिमाग में आ गया कि बता देना चाहिए। एक कदम और आगे चलते हैं बेटा। अब बात करते हैं Application of Gauss's Theorem. तीन चार एप्लीकेशन है, उसको भी लगे हाथ हम लोग देख लेते हैं जिससे पूरी बात कंप्लीट हो जाए। चलिए, पहला एप्लीकेशन जो आपके कोर्स में है वो है electric field due to an infinitely long charge wire. तो जो चार्ज वायर है इनफाइनाइटली लॉन्ग, उससे जो Electric Field बनता है उसका मैग्नीट्यूड होता है E is equal to lambda. Lambda क्या है? लीनियर चार्ज डेंसिटी, कितना चार्ज है per unit length. Charge per unit length का मतलब होता है linear charge density. Lambda upon two pi epsilon naught R. R क्या है? आर ये डिस्टेंस, जैसे एक तार है और इस पे आपने चार्ज दिया है ऐसे सपोज करें, तो इससे आर डिस्टेंस दूर कितना हमारा Electric Field है उस फॉर्मूले से निकलेगा। लैम्डा क्या है? लीनियर, इसमें कहीं लिखा है कि नहीं, लीनियर चार्ज डेंसिटी कह देते हैं, या आप कह दीजिए charge per unit length, charge per unit लेंथ, और आर आपने देख लिया। अब इससे जो Electric Field होता है वो सिलिंड्रिकली सिमेट्रिक, सिमेट्रिक होता है, यानी तार अगर पड़ा है तो ऐसे तार है तो इधर ऐसे निकलेगा, ऐसे निकलेगा, ऐसे निकलेगा, ऐसे निकलेगा। जैसे बॉटल ब्रश नहीं होता है, बोतल साफ करने वाला ब्रश, और सीधे सीधे ब्रशेस निकले हों तो वैसे ही Electric Field होता है बॉटल साफ करने वाला। अब इसका ये तो फॉर्मूला है, बात समझ में आ गई, लेकिन अब हम लोग ये देखेंगे कि इसका डेरिवेशन कैसे किया जा सकता है, वो मैं फटाक से आपको निकाल के दिखाता हूं बेटा। तो ये एक वायर ले लिया हमने जो इनफाइनाइटली लॉन्ग है, इसमें हम लोग एक ये चार्ज इस पे गिवन है और चार्ज डेंसिटी इस पे लैम्डा है। एक हम यहां पर गॉसियन सरफेस ले रहे हैं जो सिलिंड्रिकल इन शेप है, ऐसे मैं ले लेता हूं, जिसके सेंटर पर ये तार जा रहा है। ये गॉसियन सरफेस है, क्लोज सरफेस। इसी बॉट जो मैंने सिलिंड्रिकल बॉटल दिखाई थी, कुछ ऐसे ही समझ लीजिए, इसके बीचों बीच से तार पास हो रहा है। अब यहां क्योंकि आप जानते हैं कि जो Electric Field है वो निकलता है ऐसे ऐसे जा रहा है Electric Field, ऐसे जा रहा है Electric Field चारों दिशाओं में, मतलब 360 डिग्री बॉटल ब्रश अनुसार। तो टॉप और बॉटम में कोई फ्लक्स एसोसिएटेड नहीं होगा, क्योंकि Electric Field का डायरेक्शन है इधर और इसका जो Area Vector है डीएस इधर, तो ये 90 डिग्री एंगल बन गया। तो no flux associated with top, और same thing for bottom, electric field इधर और डीएस इधर, तो ये भी हो गया 90, काम खत्म, कुछ भी काम नहीं बना। अब यहां पर जो कर्व्ड एरिया है यहां पर सारे मामले चलेंगे, तो एक छोटा सा मैं यहां पर पैच ले लेता हूं डीएस के अकॉर्डिंग। डीएस क्या रहा, इस डायरेक्शन में रहा, जिसे मैं डीएस कह देता हूं, डीएस वन वगैरह कुछ भी लिखा जा सकता है। और Electric Field का भी डायरेक्शन आपका इधर ही है, तो थीटा इसके लिए क्या रहा, 0 डिग्री। ये कहीं भी आप पैच ले लेंगे ऐसा छोटा सा टुकड़ा, थीटा वहां के लिए क्या निकलेगा, 0 डिग्री। बात पकड़ में आई होगी। अब अगर आप नाम देना चाहें तो मैं इसको 1 बोल देता हूं, इस बॉटम को 3 और कर्व्ड सरफेस एरिया को नंबर 3। तो टोटल फ्लक्स एसोसिएटेड, कितना फ्लक्स एसोसिएटेड है, तो वो क्लोज सरफेस में ई डॉट डी एस तोड़ लीजिए 3 सेक्शंस में, S one E dot D S, S one लिख दीजिए। ई हर जगह सेम है क्योंकि डिस्टेंस आर सेम है हर जगह, तो ये आर, ये क्या है, ये आर डिस्टेंस का यहां पर काम है, इधर भी आर हो जाएगा, सेंटर पर है। बात पकड़ में आई होगी। तो E dot D S one लिख देते हैं, कोई दूसरा पकड़िए तो इसको एस टू में लिख दीजिए, एस टू का मतलब सेकंड वाला ये पोर्शन, D S two, और रही बात तीसरी E dot D S three. इन दोनों में 90 90, अ, का एंगल बन रहा है, खेल खत्म हो जाएगा। यानी एस वन को लिखते हैं तो E D S one cos 90 degree, S two में E D S two cos 90 degree, और ये एस थ्री में हमारा कार्यक्रम बनेगा। तो एस थ्री में हमने लिखा E D S three cos zero degree, इसके लिए जीरो डिग्री था, एस थ्री जो चूज किया है। बहुत प्रेम पूर्वक कर सकते हैं। ये वैल्यू जीरो हो जाएगी कॉस 90 क्योंकि जीरो होता है, ये आप जानते हैं, मैं दोबारा नहीं बता रहा हूं। अब इलेक्ट्रिक फील्ड सिमेट्रिक है तो हर जगह सेम है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया बाहर, कॉस जीरो वन होता है। तो ये रहा S three D S three. अब ये डी एस, ये कर्व्ड सरफेस एरिया जो होता है ये कितना होता है सिलेंडर का, तो हम और आप दोनों जानते हैं ये वैल्यू होती है E into two pi R L. तो ये जो सिलेंडर था उसकी हमारी हाइट कितनी थी, वो हाइट थी एल। तो टू पाई आर एल, इसका E into two pi R L, total flux हमारा एसोसिएटेड आ गया। अब यहां पर देखिए कि फ्रॉम Gauss Theorem, Gauss Theorem में हमारा टोटल फ्लक्स कितना होगा, Q inside upon epsilon naught. Q inside इतने के अंदर कितना चार्ज है, लेमडा है एक यूनिट लेंथ पर, तो एल लेंथ पर कितना charge, lambda into L upon epsilon naught. बात पकड़ में आई होगी। लेमडा चार्ज कितने पर होता है, एक यूनिट पर, तो एल लेंथ पर लेमडा एल। तो अब ये दोनों फ्लक्स फ्रॉम ये वन टू लिख देते हैं, इनको इक्वेट कर दो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड। तो ये हो गई value E into two pi R L is equal to lambda L upon epsilon naught. और इसको थोड़ा सा मैग्नीट्यूड के फॉर्म में लिखें अगर, तो ये वैल्यू हो जाएगी बेटा lambda upon two pi epsilon naught R. बस हो गई वैल्यू मैग्नीट्यूड वाइज। अगर मैं इसको वेक्टोरली लिखना चाहूं, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है वो भी साथ में, तो lambda upon two pi epsilon naught R और एन कैप लगा दूंगा। ये है मैग्नीट्यूड फॉर्म में।
और ये हमारा है वेक्टर फॉर्म में। What is n cap? ये इलेक्ट्रिक फील्ड वाला ही direction is the radial vector, radial unit vector, unit vector in plane normal to the wire passing through the through the observation point. ये देखिए इसकी कहानी बन गई, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो मैं समझा रहा हूं तो इतना आपको प्रेम से एक एक स्टेप बताया, वरना आप झट से इसको कर सकते हैं। तो इसको मैं दिखा देता हूं, इसका प्रूफ पहले मैं दिखा देता हूं कि क्या चीज थी जिसे दिमाग में आ जाए। इनवाइट इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर है, उससे इलेक्ट्रिक फील्ड आर डिस्टेंस पे कितना बनता है, इतना बनता है। और यहाँ पर इसका जो ये इक्वेशन, ये जो आपको दिख रहा है ग्राफ, इसी का ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है। यहाँ पर ई, रुक जाओ भाई, E is proportional to one upon R है, और ऐसे ये जो ग्राफ होता है ये आपका बन जाता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला इस तरह से। This is the rectangular hyperbola इसको बोलते हैं। तो जो भी ग्राफ आपके आएंगे is proportional to one upon R rectangular hyperbola. इसका प्रूफ ये रहा, इसका प्रूफ ऊपर से दिखाना होगा। ये देखिए यहां पर इसको मैं रोक देता हूं और इसको आप नोट यहां पर कर सकते हैं। ठीक है, नोट की पूरा आ ही गया है तो उसको खिसकाने की जरूरत नहीं पड़ती। चलिए एक दूसरा और एप्लीकेशन में ही पॉइंट आता है, इसको भी देखेंगे हम लोग और करेंगे। तो देखिए क्या है, electric field due to an infinitely plane sheet. Infinitely plane sheet है, ऐसे बहुत बड़ी सी शीट है, थिन प्लेन शीट है, उससे आर डिस्टेंस दूर या कहीं किसी पॉइंट पर कितना इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है, और इसकी अब इसको बोलेंगे सरफेस चार्ज डेंसिटी। तो सिग्मा होता है सरफेस चार्ज डेंसिटी, मतलब चार्ज पर यूनिट एरिया। ये बात ध्यान रखिएगा, यानी एक यूनिट एरिया पर कितना चार्ज है, सिग्मा। तो इसका जो फॉर्मूला निकलेगा E is equal to sigma surface charge density upon two epsilon naught. इसमें देखिए एक इंटरेस्टिंग चीज क्या आती है कि कोई शीट हमारे पास अगर है ऐसी जो इनफाइनाइटली लॉन्ग है, तो उससे आप किसी भी डिस्टेंस पे जाइए, आर पे जाइए, आर वन पे जाइए, are to पे जाइए, ये फैक्टर इसमें है ही नहीं, तो हर जगह इलेक्ट्रिक फील्ड सेम आता है। और ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट आपसे पूछा, पूछी जाती है, E is independent of R, the distance from the plane sheet.
ये पूछी जाती है। तो इलेक्ट जो प्लेन शीट इनफाइनाइटली लॉन्ग है उससे कितनी भी दूरी पर आप जाएँ थ्योरेटिकली Electric Field सेम मिलेगा, आर से वेरी नहीं करता कि पास में है तो ज्यादा, दूर है तो कम, ये ध्यान रखना। अगर ये सिग्मा पॉजिटिव है यानी पॉजिटिव चार्ज शीट है तो Electric Field का डायरेक्शन होगा अवे फ्रॉम शीट इस डायरेक्शन में। अगर ये निगेटिवली चार्ज है तो किसी पॉइंट पर टुवर्ड्स द शीट, ये इसका Electric Field का डायरेक्शन होगा। और अगर ये फाइनाइट लार्ज शीट हो जाए, मतलब ये तो इनफाइनाइट बोल रहे हैं, तो फाइनाइट में अगर छोटी फाइनाइट शीट है तो उसके मिड वे में ये फॉर्मूला एप्लीकेबल रहता है, कॉर्नर्स पर, किनारों पर नहीं रहता है। इनफाइनाइट लॉन्ग शीट में तो बराबर रहेगा। तो जब फाइनाइट शीट हो जाएगी, छोटी कह लीजिए, उस समय उसके मिड वे में, मिड रीजन में एप्लीकेबल है, किनारे एप्लीकेबल नहीं है। तो ये इसका भी डेरिवेशन हम लोग करना चाहेंगे जिससे आप बातों को पकड़ पाए। फॉर्मूले तो याद करेंगे ही आप, और इसके डेरिवेशन भी एग्जाम में आते हैं तो वो भी हम करके देते, देते हैं आपको। एक शीट जो एक, एक पता नहीं मैंने डाला था टॉपिक कि नहीं, तो नहीं डाला है, तो मैंने यहाँ पर कर देते हैं प्रूफ इसका, यहाँ कहीं लिख देते हैं जो अभी पढ़ा है उसका प्रूफ करने जा रहे हैं। तो एक शीट ले लेते हैं बेटा, ऐसे एक शीट ले ली, पॉजिटिवली चार्ज ले लेते हैं, कोई ना कोई चार्ज देना होगा, ऐसे पकड़ लीजिए। चलिए थोड़ा नाटक और, और इस पे हम लोग एक ऐसा सिलेंडर लेते हैं, क्लोज सिलेंडर, जिसके सेंटर पॉइंट पर ये शीट है, मतलब शीट इसमें धसी हुई है। तो मैं इसमें ब्लू कलर लेता हूँ जिससे अच्छा सा दिखा सकूँ। यहाँ ऐसे गोला बनाता हूँ, ये एक सिलेंडर का पार्ट इधर निकला हुआ है और ये पीछे सिलेंडर निकला है, तो यहाँ से और यहाँ से करीब करीब ये दोनों लेंथ बराबर रखेंगे तो ये कुछ ऐसी कहानी है। ये डिस्टेंस पीला कलर ले लेते हैं, ये शीट से डिस्टेंस हमारा बेटा आर है, तो ये डिस्टेंस भी यहाँ से आर है, दिस इज ऑल्सो आर। ये सेंटर में शीट, यानी ये ऐसे शीट है तो आधा सिलेंडर इधर है। मैं आपको कोई भी <laughs> छोड़, छोड़ना नहीं चाहता हूं। ये शीट है तो ये सिलेंडर मान लो ऐसे निकला है, तो ये सिलेंडर ये बीच में फाड़ घुस गई ये शीट सिलेंडर के, आधा सिलेंडर इधर आधा सिलेंडर उधर, ठीक ऐसी स्थिति इसकी बनी हुई है। तो ये आप यहाँ पर देख पाए होंगे। अब यहाँ पर देखिए ये जो शीट होती है इससे Electric Field कैसी होती है, तो हमने ये देखा था कि ये जो Electric Field होती है इससे जो Electric Field होगा वो इस डायरेक्शन में होता है, इधर होगा इस डायरेक्शन में और इधर होगा यूनिफॉर्मली चार्ज है तो यूनिफॉर्म इसको Electric Field मिलता है। तो यहाँ पर आपको Electric Field इस समय मिलेगा, Electric Field इधर, पी पॉइंट कह देते हैं। यहाँ हम पी डैश ले लेते हैं जो सिमेट्रिक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड मिल रहा है इधर। ये बात और पकड़ लीजिए, क्रॉस सेक्शनल एरिया इसका ए ले लेते हैं, क्रॉस सेक्शनल एरिया ए। तो ये जो सिलेंडर लिया है वो हमारा क्या है, गॉसियन सरफेस, क्लोज्ड है ये Gaussian surface, close cylinder, sheet is in the midway. अब हम ये अभी तक पढ़ के समझ चुके हैं कि क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है ऐसे है, तो इसके कर्व्ड सरफेस से कोई भी फ्लक्स एसोसिएट नहीं होगा, क्योंकि कर्व्ड सरफेस में इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसे है और इसका Area Vector ऐसे होगा, दोनों में 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा। तो यहां से फ्लक्स जाएगा केवल पी से और यहां से जाएगा पी डैश से। तो दोनों का निकाले, अगर मैं बात करूं फ्लक्स associated with P, P का मतलब है पी पॉइंट पर जो है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड और Area Vector दोनों का डायरेक्शन एक ही है, तो इसका वैल्यू क्या हो गया, E into A, E dot A लिखोगे तो ई ए कॉस जीरो आ जाएगा। तो ये हो गया ई इंटू ए। सेम चीज हो गई आपकी पी डैश के लिए, इलेक्ट्रिक फील्ड और Area Vector एक ही डायरेक्शन में, इसका भी ई ए हो गया। तो total flux, electric flux associated क्या रहा, दोनों को जोड़ दें, E A plus E A, ये वैल्यू हो गई टू ई ए। Gauss theorem से हम जानते हैं क्या कहानी होती है, फ्रॉम Gauss's Theorem, इससे हमें पता है कि फाई ई की value Q inside upon epsilon naught होती है। फाई ई कहीं से निकालो है तो वही चीज, तो इक्वेशन वन, इसको कह दो इक्वेशन वन और इसको कह दो इक्वेशन वन, दोनों को इक्वेट कर दो। तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड, तो फाई ये दोनों चीजें बराबर हो गई, two E A is equal to Q inside upon epsilon naught. ये बात यहां पे आ गई। अब यहां पर देखिए, अगर मैं चार्ज की बात करूं तो एक कदम आगे लेते हैं इसको। हम ये भी जानते हैं कि चार्ज डेंसिटी का क्या मतलब होता है। तो चार्ज डेंसिटी का मतलब होता है जितना चार्ज हमने दिया है इसमें, इसमें क्यू चार्ज है सपोज करिए, ये, ये जो दे रहे हैं चार्ज डेंसिटी कहेंगे तो टोटल चार्ज लेना पड़ेगा, और च-, एक मिनट, क्यू इनसाइड है तो क्यू इनसाइड में ये चार्ज एसोसिएटेड लेना पड़ेगा। तो ये चार्ज कितना हो गया क्यू इनसाइड, Q inside sigma था सरफेस चार्ज डेंसिटी यानी एक एरिया में, तो सिग्मा और ये एरिया है ए, तो Q inside is equal to sigma A. यहां वैल्यू पुट कर दो तो two E A is equal to sigma A upon epsilon naught. अब यहां से आपका ए और ए कट गया और ई की वैल्यू कितनी आ गई, sigma upon two epsilon naught. ये देखिए यही हमें डराइव करना था, डराइव कर चुके। ये मैग्नीट्यूड लिखा, अगर इसका वेक्टर इक्वेशन लिखनी हो तो हम क्या लिख सकते हैं, ई लिखा, वेक्टर वाला साइन बनाया, sigma upon two epsilon naught और एन कैप लिख देंगे। ये वेक्टर फॉर्म में लिख रहे हैं। N cap is the unit vector, unit vector normal to the plane, normal to the plane and going away from it, away from it. ये बात क्लियर हो गई। अगर सिग्मा हमारा निगेटिवली चार्ज होगा तो माइनस आ जाएगा, तो अपने आप आपको दिख जाएगा कि टुवर्ड्स माइनस काम होने लगा है इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन। तो ये बात आप यहां पर पकड़ लीजिए, मेरे ख्याल से इसको ऊपर से दिखा देता हूं। दिस इज द प्रूफ कि एक इनफाइनाइटली लॉन्ग शीट में कैसे आप ये फॉर्मूला निकाल सकते हैं। आपने पढ़ा ही था सिग्मा पॉजिटिव है तो away from sheet, sigma negative है तो इन टुवर्ड्स द शीट। इसको आप जरूर ध्यान रखें, ये आप नोट कर पाए होंगे। अच्छा, कुछ बातें और है वो भी हम लोग करेंगे। तो यहां पर देखिए ये अगली बात आती है जो आपके काम की भी है, आपसे पूछा भी बहुत जाता है। तो यहां पर देखें electric field of two positively charge parallel plates, ये पॉजिटिवली चार्ज पैरेलल प्लेट्स हैं और बेटा ध्यान दीजिएगा इसमें चार्ज डेंसिटी अलग अलग है, ये सिग्मा वन है, ये सिग्मा टू है। तो यहां पर इस केस में तीन, ये वन पॉइंट है, ये टू पॉइंट है, ये थ्री, इन रीजन्स में क्या-क्या हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। यहां पर हमने ये मान लिया है कि सिग्मा वन की वैल्यू सिग्मा टू से बड़ी है और सब पॉजिटिवली चार्ज है। तो रीजन वन टू थ्री की बात करें तो यहां पर बात करें अगर हम देखिए रीजन वन है तो वन पे बात करते हैं, प्लस चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन आप देख रहे हैं अवे, और इसकी वजह से ई टू भी अवे, यानी दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड अवे हैं, जुड़ जाएंगी। तो रीजन वन के लिए रीजन वन, उसके लिए हमारा क्या हो जाएगा, नेट Electric Field की बात करें E, E one plus E two, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन एक है। ई वन ई टू कितना रहा, sigma one upon two epsilon naught plus sigma two upon two epsilon naught, जो रीजन वन की हम लोग बात कर रहे हैं। उम्मीद है ये बात आप, अ, अ, पकड़ पा रहे होंगे। और, और यही आपका यहाँ पर कुछ कॉमन आ रहा है तो ले लीजिए epsilon naught, one upon two epsilon naught sigma one plus sigma two. और डायरेक्शन बात करें तो left side from sheet one लिख सकते हैं, direction left side from sheet one. Sheet one का मतलब शायद ये लिखा था, इस वन को मैं ऐसे लिख देता हूं, आपको कॉन्सेप्ट समझ में बिल्कुल अच्छे से आ जाएगा। अब मैं इस रीजन टू की बात करता हूं, थोड़ा सा ऊपर करना बेहतर रहेगा शायद, रेड कलर लेता हूं। तो यहां पर देखिए Electric Field इससे बनने वाली इस डायरेक्शन में ई वन और इससे बनने वाली ई टू इस डायरेक्शन में है, दोनों अपोजिट हैं और सिग्मा वन हमने बढ़ा लिया है तो रीजन टू में घट जाएगी ये। Region two Electric Field opposite में डायरेक्शन में, तो ई लिखा और इसको E one minus E two डाल दिया, क्योंकि ये डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट है, ई वन बड़ी है तो बड़ी में से छोटा, net result right side from sheet one. तो ये वैल्यू कितनी हो गई, sigma upon two epsilon naught minus sigma two upon two epsilon naught. Value आ गई one upon two epsilon naught sigma one minus sigma two. Direction क्या रहा, direction right side from sheet one, क्योंकि ये ई वन बड़ा है ना, तो नेट इसका रिजल्ट किधर हो जाएगा, राइट साइड। बात पकड़ में आई होगी। नंबर तीन रीजन की बात करें अभी, यहां, यहां कहीं रोक लेते हैं, यहां लिख लेता हूं रीजन थ्री। ये आपके यहां इंपॉर्टेंट है, अक्सर सवाल आते हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आते हैं। यहां पर देखिए पहले वाले से जो Electric Field है वो इस डायरेक्शन में ई वन, और दूसरे वाले से भी अवे है, पॉजिटिव चार्ज है ई टू, दोनों का एक ही डायरेक्शन है तो जुड़ जाएगा ये। ई कितना रहा, E one plus E two, तो sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught, sigma one sigma two, तो one upon two epsilon naught sigma one plus sigma two. और Electric Field के डायरेक्शन की बात करें तो ये डायरेक्शन आ जाएगा, direction of Electric Field field sheet one के राइट साइड में या शीट टू के राइट साइड में। तो direction of electric field, field is right side side from sheet two. ये देखिए पूरी बात आप समझ पाए होंगे। ये यहाँ पर दोनों ही शीट्स पॉजिटिव थी, सिग्मा वन सिग्मा टू जो इस पे सरफेस चार्ज डेंसिटी थी वो अलग-अलग थी, सिग्मा वन को सिग्मा टू से ज्यादा मान के काम किया है। तो ये नोट करें, फिर अभी लेंगे जहाँ पर एक पॉजिटिव और एक निगेटिव शीट मिलेगी, वो भी बहुत आपके यहाँ पूछा जाता है। तो ये आप इसको नोट कर लीजिए और इसको मैं थोड़ा ऊपर ले जाता हूँ जिससे पूरी बात आपकी कहीं भी कुछ भी रह ना जाए। एक जबरदस्त मेहनत मेरी तरफ से आपके लिए और आपकी मेहनत होनी चाहिए आपके लिए, ठीक है। तो अगली बात और लेते हैं सामने। अब यहाँ पर देखिए, आपको मैं नोटिफाई कराऊं या ध्यान दिलवाऊं, दो शीट है, अपोजिटली चार्ज है, एक प्लस चार्ज है एक माइनस चार्ज, और दोनों पे सिग्मा सेम है, यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी है सेम। तो पहले में सिग्मा वन सिग्मा टू, यहाँ देखिए प्लस सिग्मा है इस पे और इस पे माइनस सिग्मा है, ये पॉजिटिवली चार्ज है, ये निगेटिवली चार्ज है। तीन रीजन है यहाँ पे, अगेन तीनों रीजन में क्या-क्या Electric Field होगा जल्दी से देख लेते हैं। पहले वाले रीजन में पॉजिटिव से Electric Field का डायरेक्शन इधर, निगेटिव वाला अपनी तरफ, E one E two opposite है। तो रीजन वन की कहानी कहें, अ, रीजन वन, इसमें देखिए तो रीजन वन में E one minus E two, तो ई जो नेट आएगा उसमें मैं ई वन को ई टू में घटा देता हूं, तो sigma upon two epsilon naught minus sigma upon two epsilon naught, क्योंकि सिग्मा सेम था दोनों में, तो ये रिजल्ट कितना आ गया जीरो, यानी इस साइड में नो Electric Field, फिर डायरेक्शन की बात ही खत्म हो गई, कोई Electric Field ही नहीं है। फिर आप आ जाइए रीजन नंबर टू में, रीजन नंबर टू बीच का रीजन है, Electric Field का डायरेक्शन आप देख रहे हैं दोनों एक ही तरफ है, ई वन भी इधर ई टू भी इधर, दोनों ऐड कर देंगे हम लोग, तो E is equal to region two में E one plus E two, तो sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught, तो वैल्यू कितनी हो गई, ये कैपेसिटर में भी यूज होगी आपके, और ये वैल्यू आ गई सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। इसका डायरेक्शन किधर है, प्लस से माइनस की तरफ, direction of Electric field from positive plate to negative plate. ये आपसे कई बार पूछा जाएगा बोर्ड्स में, बहुत पेट क्वेश्चंस में से एक है, बहुत सरल है। और इस फंडे का इस्तेमाल आप अगले चैप्टर में जब कैपेसिटर पढ़ रहे होंगे तो वहां भी धूम धड़ाके से होगा, जो आप आसानी से समझ जाएंगे तब। अब रीजन नंबर तीन में आ जाते हैं बेटा, थोड़ा सा ऊपर करता हूं। अब रीजन नंबर तीन ये है, यहाँ पे देखिए प्लस वाले की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड अवे, निगेटिव की टुवर्ड्स, ये E one E two opposite direction में घटा घटा देना चाहिए हमको। तो रीजन नंबर तीन, फिर इसमें ई की वैल्यू क्या हो गई, ई वन में से ई टू हम घटा दें तो epsilon upon sigma upon two epsilon naught minus sigma upon two epsilon naught, और ये वैल्यू जीरो जीरो आ जाएगी। तो यहां पर आपने देखा कि इस रीजन थ्री में भी इलेक्ट्रिक फील्ड शून्य मिला है। तो जब एक पॉजिटिव और निगेटिव प्लेट होती है और सेम चार्ज डेंसिटी होती है तो उसके बीच में ही इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, पॉजिटिव प्लेट से निगेटिव प्लेट की तरफ, बाकी दोनों साइड उसके बाहर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं पाया जाता। जैसा आप देख पा रहे हैं यहां और यहां ई जीरो हो गया, ई नेट जीरो अगर मैं लिख दूं तो ई नेट यहां पर शून्य है, ई नेट यहां पर शून्य है, और यहां पर ई नेट की बात करूं तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट निकाला है, जो यहां कहीं आपको निकाल के दिखाया है। इसको नोट कर लीजिए, फिर अगली बातचीत हम लोग करेंगे। ये भी इंपॉर्टेंट था जिससे कि आप पूरी बात पकड़ पाएं। तो कैसे हुआ है, क्या हुआ है, इसको आप जरूर ध्यान में रखें। एप्लीकेशन में एक चीज और आती है जिसमें electric field due to charge shell की बात की जाती है, वो भी इसी में एप्लीकेशन है, उसको भी मैं करके दिखाऊंगा जिससे बात पूरी समझ में आ जाए। तो ये देखिए शेल क्या होता है, एक फुटबॉल समझ लीजिए, खोखला शेल है और कंडक्टिंग शेल है, यहां लिखा होगा field due to a uniformly charge thin spherical shell. अब यहां पे जब आप कोई चार्ज देते हैं तो क्यू चार्ज कर देंगे तो चारों तरफ फैल जाएगा, सेम वे में ऐसे ऐसे फैल गया चार्ज सपोज करिए। अब यहां पर इसका सेंटर ओ है, इसका रेडियस कुछ आर ले लेते हैं, अभी मैं इसका आपको वो भी करके दिखाऊंगा डेरिवेशन। तो तीन केस बनते हैं, एक तो जब हमारा कोई point P small R distance अगर ले ले, small R is greater than capital R, तो ये आउटसाइड कितना मामला है, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है आउटसाइड। एक फिर आ जाता है मामला पी के बाद मैं पी वन कह देता हूं, ऑन द सरफेस, जहां पर आर और कैपिटल आर बराबर होंगे। और तीसरा आ जाता है मामला जब हमारा आर कैपिटल आर से छोटा हो इनसाइड। इन तीनों जगह, यानी इस जगह Electric Field जो चार्ज दिया है ऑन द सरफेस और इनसाइड द शेल, हम Electric Field निकालने की कोशिश करेंगे, प्रूफ भी करेंगे। क्या क्या Electric Field होती है थोड़ा सा आपको आइडिया दे देते हैं, फिर मैं इसको डेराइव कर दूंगा आपको समझाते हुए। When point P lies outside the spherical shell, जहां पर स्मॉल आर कैपिटल आर से बड़ा हो जाता है, point outside the shell, the field due to uniformly charged shell is as if the entire charge of the shell is concentrated at its center. ये कंक्लूजन लिखा हुआ है। जब आप आउटसाइड द शेल जाते हैं, वहां पर उस समय ऐसा बिहेवियर शेल करता है कि शेल का सारा चार्ज इसकी सेंटर पर हो, तो जो पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला होता है वही एप्लीकेबल हो जाता है। फिर ऑन द सरफेस जब आते हैं आप, कहा गया when point P lies on the spherical shell, फिर क्या आंसर निकलेगा वो भी निकाल देंगे। और फिर जब इनसाइड द शेल आते हैं तो यहां पर Electric Field आपको शून्य मिल जाता है। और hence electric field due to uniform charge spherical shell is zero at all points inside the shell. तो चलिए इसका मैं प्रूफ करूं तीनों कंडीशन के लिए तो मजा आएगा। तो मैं यहां पर आ जाता हूं और इसको ले लेता हूं प्रूफ। एक जो कंडीशन लेता हूं प्रूफ के तौर पर, एक शेल ले लेता हूं, ये एक शेल ले लिया, इसका सेंटर ओ है, इसका रेडियस आर है हमारे पास, और हम आउटसाइड दी, हम पहला केस डील कर रहे हैं, ए लिख देते हैं आउटसाइड दी शेल, मतलब स्मॉल आर की वैल्यू कैपिटल आर से बड़ी है। किसी पॉइंट पी को यहां पर मान लेते हैं, यहां से आप दूरी बना लीजिए, यहां कहीं पकड़ लेते हैं पी पॉइंट, और अब गॉसियन सरफेस लेंगे, यहां से एक हम स्फेरिकल सरफेस लेते हैं, ये हमारी स्फेरिकल गॉसियन सरफेस ले लेते हैं। अब देखिए ये जो इसको जो हम लोगों ने चार्ज, ये तो यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर है ही, तो यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर में ड्यू टू सिमेट्री जो आर डिस्टेंस हमारा, ये जो आर डिस्टेंस है इस समय, आर डिस्टेंस पे हर जगह Electric Field का मैग्नीट्यूड सेम आएगा क्योंकि सेंटर पे रखा हुआ है, और रेडियली आउटवर्ड जाएगा, ये भी हमको पता है। यानी हम बात करें तो यहां पर इस पॉइंट पर Electric Field का डायरेक्शन क्या होगा, ये होगा, और जिसकी वैल्यू होगी one upon four pi epsilon naught क्यू चार्ज इसको दिया है शेल को, तो क्यू अपॉन आर स्क्वायर, ये वैल्यू हो गई यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की। आप इतनी बात पकड़ पाए होंगे। अगर मैं चार्ज की वैल्यू लिखूं, इस पे चार्ज कितना है, तो मैं लिख सकता हूं Q is equal to, इसका सरफेस एरिया कितना है, 4 पाई कैपिटल आर स्क्वायर, और ये रहा सरफेस चार्ज डेंसिटी। सिग्मा क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, यानी एक यूनिट एरिया पर कितना चार्ज होता है, ये मैं बता चुका हूं, फिर भी एक बार लिख रहा हूं, surface charge density, charge per unit area, charge per unit area. तो इसके तहत यूनिफॉर्मली चार्ज है, तो क्यू कितना हुआ, जितना सर एक पर था सिग्मा, तो 4 पाई आर स्क्वायर पे कितना हुआ, 4 pi R square, pi R square into sigma. अब गॉसियन सरफेस से फ्लक्स कितना है, फ्लक्स थ्रू गॉसियन सरफेस, तो फाई ई की बात करेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, E into 4 pi R square, क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड और सरफेस में 0 डिग्री का एंगल है, 0। तो ई डॉट डी एस जैसे कर रहे हैं, यहां आपको ई डॉट डेल्टा एस कर देते हैं, तो ये हो गया E delta S cos 0 degree. तो electric field into surface area कितना, 4 पाई आर स्क्वायर। ये सरफेस एरिया किसका है, गॉसियन सरफेस का, इसका तो यहां था, ये गॉसियन सरफेस का। तो ये टोटल Electric Flux हो गया। बाई Gauss's Theorem क्या रहा, बाई Gauss's Theorem phi E की वैल्यू क्या होगी, Q inside upon epsilon naught. तो ये पहली इक्वेशन ले लो, इसको दूसरी ले लो, from first and second, from first and second, तो ये वैल्यू क्या हो गई, Q inside upon epsilon naught E into 4 pi R square. तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना रहा, 1 upon 4 pi epsilon naught Q upon R square. और ये वही तो इलेक्ट्रिक फील्ड है, जब एक पॉइंट चार्ज आप रखते हो कहीं, उससे आर डिस्टेंस दूर कितना इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है। तो ये बिहेव वैसे ही कर रहा है। इसको अगर हम लिखें तो वेक्टोरली आप ऐसे भी लिख सकते हो, मैं यहाँ पर ई बार लगा दो, Q upon 4 pi epsilon naught R square, और यहां लिख दो आर कैप। ये वैल्यू भी आप लिख सकते हो। और same field, same field as produced by by a charge Q placed at a center, at a center of the shell. इसका मतलब है ये जो फॉर्मूला है कुछ ऐसा है कि जो चार्ज सारा है वो इसके सेंटर पे प्लेस है, वैसा ये बना रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड। देखिए फॉर्मूला ऐसा है। तो आउटसाइड द शेल, ये कंक्लूजन भी याद रखना है हमको कि ये शेल कैसा बिहेव करता है, जैसे कि सेंटर पे सारा चार्ज आ गया और उसे इलेक्ट्रिक फील्ड बन रहा हो। तो ये पहला कहानी थी जो हम लोगों ने प्रूफ की कि आउटसाइड द सेल। अब हम लोग बात करेंगे कि P जब उसके, P जब इस सरफेस पे रहेगा तब क्या होगा। आइए जल्दी से उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे सेकंड पॉइंट ले लेते हैं, अभी मैं आपको नोट करने का भी समय दे दूंगा। तो, अ, बी केस लेते हैं, P on the surface, R is equal to capital R, मतलब समझ गए होंगे ये शेल है और ये O है, ये कैपिटल R है और हम लोग यहीं पे आ गए हैं, P यहीं इसी के ऊपर आ गया है। तो जो पीछे हमने किया था वहां पर सब कुछ सेम जाएगा, बस देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड तो निकलेगा E into four pi R square. देखिए सब कुछ वर्किंग आप सेम करेंगे तो E इंटू ये जो स्मॉल आर है ये कैपिटल आर हो जाएगा टोटल फ्लक्स में, क्योंकि यहां पर स्मॉल आर था, स्मॉल आर कैपिटल आर बराबर है, तो E into four pi capital R square हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा ना, क्योंकि ये डिस्टेंस ही अब आर बराबर आर है, तो ये वैल्यू हो गई E into four pi R square Q inside upon epsilon naught. तो ई की वैल्यू कितनी आ जाएगी अब, one upon four pi epsilon naught Q upon R square. इसको भी ध्यान रखिए, जब आर बराबर आर होता है तो ये कहानी होती है, फॉर लिख दो। अच्छा, इसको एक तरीके से और याद रखा जाता है, जो रखिएगा सिग्मा के फॉर्म में। तो इसको आप देखेंगे तो E is equal to sigma upon epsilon naught. इसको भी पकड़ के चलें, क्योंकि Q की जो वैल्यू लिखी थी हम लोगों ने four pi R square into sigma लिखी थी। तो यहां पर फोर पाई आर स्क्वायर की वैल्यू निकालेंगे तो Q अपॉन सिग्मा, Q से Q कट जाएगा और ये epsilon sigma upon epsilon naught आ जाएगा। या आप Q अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन की वैल्यू डाल, फोर पाई आर स्क्वायर की वैल्यू करेंगे तो सिग्मा आ जाएगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये भी कहानी याद रखनी होगी जब आर बराबर आर होता है, कई जगह इसका इस्तेमाल आपको मिलेगा। तीसरा केस भी देख लेते हैं जल्दी से, जब P हमारा इनसाइड द शेल होगा। तो आइए फटाक से इसको देखते हैं, पार्ट या सी पार्ट है, when P inside the shell, यानी आर की वैल्यू लेस देन आर है, यानी ये जो हमारा शेल है ओ से आर तक की कहानी, इस समय आर हमारा इससे छोटा है, ये पॉइंट पी अंदर आ गया, इनसाइड लिख दिया ना, हाँ, इनसाइड द शेल, ये कहानी है। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, एक गॉसियन सरफेस ले लेंगे जो यहां से जा रही है ऐसे। ये क्या है, this is spherical Gaussian surface, spherical Gaussian surface, ये स्फेरिकल गॉसियन सरफेस ले ली। अब फाई ई जैसे पहले किया था ना, फाई ई कितना हो जाएगा, E into four pi R square, कोई दिक्कत नहीं, अभी पीछे निकाला, सेम लॉजिक लगा दें यहां पर। और from Gauss theorem, from Gauss's theorem, तो Gauss's Theorem से हमारी वैल्यू होगी phi E is equal to Q inside upon epsilon naught. अब कहानी क्या है कि क्यू इनसाइड इज जीरो, इसके अं-, इस गॉसियन सरफेस के अंदर क्या कोई चार्ज है? कोई चार्ज नहीं है। चार्ज तो इस स्फेरिकल शेल पर है, चार्ज तो यहां है, इस गॉसियन सरफेस के अंदर तो कोई चार्ज नहीं है। क्यू इनसाइड इज जीरो, तो अगर क्यू इनसाइड जीरो है तो zero upon epsilon naught which is equal to zero. अब ये दोनों चीजें बराबर होनी चाहिए, तो इन दोनों को आपस में क्लब कर दीजिए, तो फाई ई की वैल्यू कितनी हो गई, E into four pi R square बराबर जीरो, तो यहां पर ई की वैल्यू आ जाएगी जीरो, यानी electric field inside the shell is zero, uniformly charge जो शेल है उससे जीरो होगी। इस तरह से आपके सारे एप्लीकेशन जो कोर्स में सब कंप्लीट हो जाते हैं। मैं एक बार दिखा देता हूं आप, अच्छा इसका एक ग्राफ भी बना दूं, ग्राफ बड़ा महत्वपूर्ण है इसका। तो देखिए ये जो तीनों बातें निकाली, मैं ग्राफ बनाता हूं। तो ग्राफ के लिए आप यहां पर एक Electric Field पकड़ लीजिए इस डायरेक्शन में, इंपॉर्टेंट ग्राफ है। ये रहा आपका आर, ये स्फेरिकल, स्फेरिकल शेल के लिए है, यूनिफॉर्मली चार्ज, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। तो क्या होता है अगर मैं शेल को यहां पर आपको बनाऊं और थोड़ा सा आइडिया देने की कोशिश करूं, ये मान लीजिए शेल थी, डायग्राम रफ है तो उसी हिसाब से समझिएगा। ये इसका सेंटर था, तो यहाँ से यहाँ Electric Field हमें शून्य मिला था, आपको याद होगा, इनसाइड द शेल। तो इसको मैं यहाँ पे डॉटेड लाइन ले जाता हूँ और इसको ऐसे मिलाता हूँ। ये, ये कौन सा पॉइंट है जहाँ पर स्मॉल आर और कैपिटल आर बराबर हैं। ये है small r is less than R, यानी मत-, मतलब इनसाइड, ये ऑन द सरफेस, और यहाँ का जो पॉइंट आगे का होगा वो R is greater than R होगा, यानी आउटसाइड। तो यहाँ पर इसके अंदर तक Electric Field शून्य मिलेगा, जैसा हमने देखा। यहाँ पर ये जो पॉइंट है, ये जो Electric Field है, वो Electric Field इस पॉइंट पर मिलेगा ई बराबर one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये जो पॉइंट है यहाँ पर Electric Field मिल रहा है इसके बराबर। उसके बाद जैसे आप आगे बढ़ेंगे ये इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो करते हुए ऐसे घटेगा, यानी E is proportional to Q upon R square. ये कहानी बनेगी। फॉर्मूले में यहाँ पर आर स्क्वायर, यहाँ पे जो फॉर्मूला है आर स्क्वायर आ जाएगा, बाकी सब कांस्टेंट है, तो E is proportional to Q upon R square. This graph is very important, very important आपके एग्जाम के लिए। ग्राफ क्या है? E versus R. E electric field एक तरफ है, तो इसे आप लिख सकते हैं नाम के तौर पे variation of E, variation of E with R for a spherical shell of charge. ये देखिए, तो this diagram is also very important और किसी भी कीमत पे ये स्किप नहीं होना चाहिए। तो आपको ये आप कॉपी कर लें इसको बेटा। और इम-, ये मामला देखिए यहाँ से शुरू हुआ था, ये ग्राफ बना था, वो मैंने बना भी दिया है। ये जो बातें लिखी थी उसी का मैंने प्रूफ भी सारा करा दिया। ये प्रूफ केस लिया था जब आउटसाइड के मामला था, तो ये आप कॉपी कर सकते हैं। मैं हट जाता हूँ, नोट कर लें आप थोड़ा सा, ये आप नोट कर पाए होंगे। एक कदम और आगे बढ़ते हैं, ये दूसरा है, ये नोट कर पाए होंगे जब हमारा ऑन द सरफेस था। तीसरी बात करते हैं, जब ये हम लोग इनसाइड दी सरफेस आए थे बेटा, तब की कहानी। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा था इसका ग्राफ जो मैंने आपको बना के समझाया था, ये तब की कहानी। मैं हट जाता हूँ। इस तरह से इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। तो मुझे उम्मीद है कि ये आज का सेशन जिसमें Area Vector से बात शुरू हुई, फ्लक्स सीखते हुए, गॉस लॉ सीखते हुए, उस पर न्यूमेरिकल करते हुए सारे एप्लीकेशन हम लोगों ने किए। तो ये जो एक ट्रेमेंडस एफर्ट है आपके लिए, आप इसको अप्रिशिएट कीजिए और अपने फायदे के लिए लेक्चर को अच्छे ढंग से बना पढ़िए और नोट्स बनाइए। उम्मीद करता हूं कि ये लेक्चर हेल्पफुल रहा होगा। पसंद आया तो लाइक और शेयर कीजिएगा। Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह के वीडियो, शानदार वीडियो, कॉन्सेप्चुअल वीडियो आपको मिलते रहेंगे। Thank you very much, wish you all the best.